हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं Nishant, team physics CLC Sikar. तो आप लोगों की JEE की प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए जो हमने GuruNEETi cum previous years paper for JEE Main की सीरीज चला रखी है, इस सीरीज में हम ऑलरेडी 12 यूनिट्स जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। आज के इस सेशन में हम यूनिट 13 डिस्कस करेंगे। इस यूनिट में हमने RAY OPTICS चैप्टर के जो 2019, 20 और 21 का फरवरी मार्च वाला जो अटेम्प्ट है JEE Main का, उन सारे के सारे क्वेश्चंस को यहां पर कंसीडर किया है। ठीक है, तो आज के सेशन में हम RAY OPTICS के ये सारे क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 बोल रहा है, a convex lens is put 10 centimetre from a light source and it makes a sharp image on a screen kept 10 centimetre from the lens. मतलब क्या है, ये कॉन्वेक्स लेंस है, इससे यहां कहीं 10 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर हमने एक लाइट सोर्स रख दिया। इसकी जो इमेज बनी है वो यहां से 10 सेंटीमीटर डिस्टेंस पर एक स्क्रीन रखी, उस पर बनी एकदम शार्प इमेज। क्लियर। अब क्या किया हमने, now a glass block refractive index 1.5 and of 1.5 centimetre thickness is placed in contact with the light source to get the sharp image. Again the screen is shifted by a distance d, then dh. अब हमने क्या किया कि ये जो लेंस है, पॉइंट ऑब्जेक्ट तो यही है, सोर्स तो यही है, इसी से जस्ट हटा के यहां हमने एक स्लैब रख दी जिसकी थिकनेस है थ्री बाई टू सेंटीमीटर और म्यू की वैल्यू भी दे रखी है थ्री बाई टू। अब इसकी वजह से इफेक्टिव इमेज कहीं बनेगी, मान लो जैसे मान लो पहले तो बन रही थी टेन सेंटीमीटर पे, अब मान लो टेन की बजाय यहां कहीं बन गई किसी we distance पर। तो आपसे बोला है कि भाई इस इमेज को अब इस स्क्रीन पर लाने के लिए हमें इस स्क्रीन को कितना डी शिफ्ट कराना पड़ेगा। क्लियर है क्या? उम्मीद है क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। देखें जरा इसका सॉल्यूशन। हाँ भाई, तो पहले इस केस की बात कर लेता हूं। तुम अगर यहां देखो कि स्लैब इंसर्ट करने से पहले ऑब्जेक्ट 10 पर है, इमेज भी 10 पर बना है, तो ये केस तो हमारे पास कौन सा है कॉन्वेक्स लेंस में, टू एफ वाला केस है कि जब ऑब्जेक्ट हमारा टू एफ पे प्लेस कर दिया जाए तो इमेज भी टू एफ पे बनती है। मतलब ये 10 सेंटीमीटर जो है बेसिकली टू एफ है, तो इस लेंस की हमें फोकल लेंथ पता लग चुकी है 5 सेंटीमीटर। अब यहां अगर देखें तो देखो जब भी इस स्लैब को जब यहाँ इंसर्ट करोगे तो होगा क्या, बेसिकली स्लैब से बेसिकली होता क्या है कि जैसे यहाँ एक पॉइंट ऑब्जेक्ट रख दिया हमने, इससे रे पहुंची, रिफ्रैक्ट हुई और फाइनली इस तरह से इमर्ज कर जाएगी। तो इधर इधर वाले जो जो भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है या जो भी ऑब्जर्वर है उसको ये ऑब्जेक्ट ओ दिखने की बजाय ये ओ डैश दिखेगा, जो कि delta equal to T one minus one upon mu shift हो चुका होगा। क्लियर है क्या?
यही कॉन्सेप्ट यहां लगाना है कि अब जब लेंस जो है, लेंस के लिए वो ऑब्जेक्ट ना होकर डेल्टा से शिफ्ट हुआ जो पॉइंट हमें मिलेगा वो ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगा। तो यहां जरा अगर मैं डेल्टा की वैल्यू निकालूं देखो कितनी आएगी, डेल्टा की वैल्यू आएगी, टी की वैल्यू है three by two centimetre thickness, one minus one upon mu की वैल्यू रखी है थ्री बाई टू, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास वन बाई टू सेंटीमीटर। मतलब बेसिकली स्लैब जो है इस ऑब्जेक्ट को वन बाई टू सेंटीमीटर आगे की तरफ शिफ्ट करा देगी। क्लियर है क्या? तो इसकी बजाय यहां कहीं ये जो है तुम्हारे पास ओडेस, वो इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगा, जिसकी डिस्टेंस कितनी हो गई टेन माइनस हाफ, तो ये आ गई nineteen by two centimetre. Clear? अब मैं इजीली अगर v निकालूं लेंस फॉर्मूला अप्लाई करके तो आराम से d calculate किया जा सकता है। तो देखो लेंस फॉर्मूला लगाते हैं, v equal to U F upon U plus F, तो u की वैल्यू है minus nineteen by two, F की वैल्यू फाइव सेंटीमीटर, u की value minus nineteen by two, F की वैल्यू प्लस फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये वैल्यू आ गई अपने पास minus ninety five upon minus ten, minus ninety five minus nine. ठीक है, तो ये वैल्यू आ गई अपने पास one zero point five five centimetre, five आता जाएगा। तो बेसिकली इमेज जो है वो लेंस से टेन पॉइंट फाइव फाइव सेंटीमीटर पे बनी हुई है। अब देखो स्क्रीन पहले टेन सेंटीमीटर पे रखी थी, तो स्क्रीन को हमें यहां से further zero point five five centimetre away from the lens shift कराना पड़ेगा, तभी जाके इमेज जो है वो हमें कहां मिलने वाली है, स्क्रीन पे मिलने वाली है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा point five five centimetre away from the lens. ठीक है, तो देखें जरा सॉल्यूशन, आंसर देखें जरा कौन सा ऑप्शन दे रखा है। तो फर्स्ट ऑप्शन बोल रखा है point five five centimetre away from the lens, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारे पास first option. Okay, next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड बोल रहा है two plane mirrors are inclined to each other such that, two plane mirrors हमारे पास वो एक दूसरे से इंक्लाइंड है, ठीक है, such that a ray of light incident on the first mirror M1, इसको मैं नाम दे देता हूं, ये हमारे पास M1, ये है M2, मान लो ये किसी एंगल थीटा पर इंक्लाइंड है। ओके, तो बोला क्या है कि a ray of light incident on the first mirror M1 and parallel to the second mirror M2 is finally reflected from the second mirror M2 parallel to the first mirror M2। ठीक है, कि कहानी क्या हुई है कि भाई M1 पर जो रे आई है M2 के पैरेलल यूं, वो यहां रिफ्लेक्शन हुआ, फिर यहां रिफ्लेक्शन हुआ और फाइनली M1 के पैरेलल हो गई। किस तरह की कहानी है। ठीक है, तो ऐसा होने के लिए बताओ थीटा की वैल्यू क्या है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो मैं यहां नॉर्मल ड्रॉ कर देता हूं, ये ये भी नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, ठीक है, ये थीटा तो ये थीटा, ये 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा, तो ये 90 है टोटल, तो ये हो जाएगा अपने पास थीटा। सिमिलरली ये थीटा तो ये थीटा, ये 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा, तो ये थीटा। तो एक ऐसा ट्रायंगल बन गया जिसके सारे एंगल सेम है, तो डेफिनेटली थीटा की वैल्यू क्या रही होगी, 60 डिग्री हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला है a plano convex lens of refractive index mu one, की एक प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, इस सरफेस के रेडियस ऑफ कर्वेचर में आर मान लेता हूं, इसकी फोकल लेंथ दे रखी है F one, is kept in contact with another plano concave lens of refractive index mu two and focal length F two. एक प्लेनो कॉन्केव लेंस है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है mu two, focal length F two, और दोनों की कर्व्ड सरफेस की फोकल लेंथ जो है वो आर के इक्वली दे रखी है। साथ में बोला है कि एफ वन का जो मैग्नीट्यूड है वो टू टाइम्स है एफ टू के मैग्नीट्यूड के, तो म्यू वन म्यू टू में रिलेशन पूछा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो फर्स्ट लेंस के लिए अगर हम लेंस मेकर्स फार्मूला लगाऊं तो लिखूंगा one upon F one equal to mu one upon one minus one, क्योंकि एयर में फोकल लेंथ कैलकुलेट की जा रही है, साथ में one upon R one minus one upon R two, तो यहाँ से एफ वन की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, ये आ जाएगी R upon mu one minus one plus में, क्योंकि कन्वर्जिंग लेंस है। एफ टू की अगर बात करूं, ठीक है, तो वन अपॉन एफ टू लिखा जाएगा, यहां से वन अपॉन एफ टू की वैल्यू आएगी mu two upon one minus one, one upon R one infinity हो जाएगा minus one upon R two, ठीक है। तो यहां से एफ टू की वैल्यू क्या आ गई, देखो एफ टू की वैल्यू आ गई अपने पास, ये आ जाएगी minus R upon mu two minus one. अपन वैसे भी बोल सकते हैं कॉन्वेक्स जो है वो एयर में कन्वर्जिंग की तरह बिहेव करता है, कॉनकेव डाइवर्जिंग की तरह बिहेव करता है, तो ये वैल्यू प्लस में और ये माइनस में आनी चाहिए थी, ठीक है। अब हमसे बोला क्या है, हमसे बोला गया कि F1 का मैग्नीट्यूड जो है वो F2 के मैग्नीट्यूड से क्या है, डबल है, तो म्यू वन म्यू टू में रिलेशन निकालना है, तो केवल इनके मैग्नीट्यूड की वैल्यू रख दो वहां, तो अपने आप रिलेशन आ जाएगा। तो देखो F1 का मैग्नीट्यूड कितना है, R upon mu one minus one, two times F two का मैग्नीट्यूड कितना है, R upon mu two minus one, केवल मैग्नीट्यूड रखना है, तो आर से आर गया, यह आ गया mu two minus one equal to two mu one minus two, तो रिलेशन आ गया mu two minus two mu one equal to minus one, ठीक है। थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं इसको, ठीक है, तो इसको माइनस से मल्टीपल कर दो दोनों तरफ, तो ये आ जाएगा two mu one minus mu two equal to one. तो ऐसा ऑप्शन अपन को जो दे रखा है two mu one minus mu two equal to one, third option दे रखा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर।
ठीक है, बोला the variation of refractive index of a crown glass thin prism with wavelength of the incident light is shown. ये हमें ग्राफ दे रखा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का लैम्बडा के साथ वेरिएशन, और तुम साफ साफ देख रहे हो यहाँ पर लैम्बडा के इंक्रीज होने के साथ साथ म्यू क्या है, डिक्रीज हो रहा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिक्रीज हो रहा है। इसको एन से रिप्रेजेंट किया है जस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को। ठीक है, Which of the following graph is the correct one if dm is the angle of minimum deviation? तो देखो थिन प्रिज्म के लिए जो हम एंगल ऑफ डेविएशन लिखते हैं उसकी वैल्यू आती है a into mu minus one. A यहाँ पर प्रिज्म एंगल। ठीक है, अब यहां अगर तुम देखो तो लैम्बडा बढ़ने के साथ साथ म्यू की वैल्यू डिक्रीज हो रही है, तो म्यू की वैल्यू अगर डिक्रीज हो रही है तो लैम्बडा डेल भी क्या होता जाएगा, डेविएशन एंगल भी क्या होता जाएगा, डिक्रीज होता जाएगा। तो आप वो ग्राफ देखो जिसमें डेविएशन एंगल जो डिक्रीज होता जा रहा है, तो यहाँ देखो डिक्रीज हो रहा है बट इंक्रीज भी हो रहा है, तो ये तो सही नहीं होगा, यहाँ ही केवल डिक्रीज हो रहा है, तो फोर्थ जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखें जरा। हाँ भाई, बोला an object is at a distance of 20 metre from a convex lens, कि ये एक कॉन्वेक्स लेंस हो गया, इससे यहां एक ऑब्जेक्ट है जो 20 मीटर की डिस्टेंस पे और focal length 0.3 metre, focal length भी दे रखी है हमें 0.3 metre. The lens forms an image of the object if the object moves away from the lens at a speed 5 meter per second, कि ऑब्जेक्ट जो है वो away from the lens 5 metre per second से मूव कर रही है, तो पूछा है the speed and direction of the image will be, image की स्पीड के बारे में सारी कहानी पूछी है। तो पहले तो मैं इमेज की पोजीशन पता लगा लेता हूं, तो लेंस फॉर्मूला से बोल सकता हूं v equal to u into f upon u plus f। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास minus six upon minus nineteen point seven, तो six upon nineteen point seven metre, इतने पे तो क्या बन गई हमें इमेज मिल गई। यहां से six upon nineteen point seven metre पे। ठीक है, अब इमेज की अगर वेलोसिटी की बात करें, इमेज की वेलोसिटी क्या होगी, तो देखो ये एक लेंस है, ठीक है, लेंस के रेस्पेक्ट में अगर मैं ऑब्जेक्ट की पोजीशन को u ले लूं, इमेज की पोजीशन को अगर मैं v ले लूं, तो रिलेशन हमें पता है होता है one upon v minus one upon u equal to one by है। इन पोजीशंस का टाइम के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर दो, तो वन अपॉन we का हो जाएगा minus one upon v square d v by d t, u का हो जाएगा minus minus one upon u square d u by d t, focal length length के लिए कांस्टेंट है तो उसका हो जाएगा जीरो, तो रिलेशन मिल गया minus one upon v square d v by d t equal to minus one upon u square d u by d t. Clear? Minus से माइनस गया, इस we square को यहां से इधर रख देता हूं मैं, क्लियर। अब dv by dt किया, v था हमारे पास position of image with respect to lens, तो dv by dt आ जाएगा हमारे पास velocity of image with respect to lens equal to v upon u का whole square, du by dt हमारे पास velocity of object with respect to lens. इस फॉर्मूले को इजीली काम में लेके हम यहाँ पर इमेज की वेलोसिटी फाइंड कर सकते हैं। तो करते हैं जरा। हाँ भाई, तो देखो हमें निकालना है इमेज की velocity with respect to lens, तो लेंस रेस्ट पे है, तो V I minus V L ये हो जाएगा zero equal to V, V की वैल्यू आई है six upon nineteen point seven, U की वैल्यू थी हमारे पास ट्वेंटी का होल स्क्वायर, वी ओ एल मतलब ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी माइनस में ले लेते हैं इसको, माइनस फाइव माइनस लेंस की वेलोसिटी जीरो। क्लियर। तो यहां से इजीली we आई आ गई हमारे पास, वी आई की वैल्यू आ गई minus thirty six upon nineteen point seven का whole square into five by four hundred. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास minus one point one five into ten to the power minus three metre per second. Clear. अब ये माइनस बता रहा है कि इमेज की जो वेलोसिटी है वो माइनस में, ऑब्जेक्ट को अपन ने पीछे की तरफ माइनस में माना है, तो ये भी जो है अपने पास माइनस में मतलब लेंस की तरफ होगी, तो इमेज जो है वो लेंस की तरफ one point one five into ten to the power minus three metre per second से मूव कर रही होगी। तो ऑप्शन देखते हैं जरा। हाँ भाई, तो ऑप्शन फर्स्ट बोल रहा है कि वन पॉइंट वन सिक्स, हाँ वो पॉइंट के बाद कोई डिजिट आएगा तो अप्रोक्स सही आएगा वो, one point one six into ten to the power minus three metre per second towards the lens, तो फर्स्ट हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें जरा। सिक्स में क्या बोला है, a monochromatic light is incident at a certain angle on an equilateral triangular prism. कि ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगुलर प्रिज्म है, मतलब ये एंगल सिक्सटी है, इस पर एक मोनोक्रोमेटिक लाइट आई है and suffers minimum deviation. Minimum deviation में क्या होता है, कंडीशन आपको पता ही है, if the refractive index of the material of the prism is root three then angle of incidence. तो देखो मैं मान लेता हूं किसी एंगल ऑफ इंसिडेंस आई पर ये ले आई, और मिनिमम डेविएशन की कंडीशन में अंदर जो ये रे होती है वो बेस के पैरेलल हो जाती है और फाइनली इधर कहीं ये इमर्ज कर जाएगी। ठीक है, साथ में मुझे पता है मिनिमम डेविएशन के केस में ये जो एंगल होता है प्रिज्म एंगल का हाफ होता है, तो यहाँ पर इजीली स्नेल्स लॉ लगा के तुम एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। तो करते हैं भाई, तो हम बोलेंगे mu one sine i equal to mu two sine r, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास root three into one by two, तो root three by two angle I की वैल्यू हो गई सिक्सटी डिग्री। तो यहाँ एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो रहा होगा हमारे पास sixty degree. Okay, next question की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन।
हाँ भाई, question number seven field of view का क्वेश्चन है। बोला a point source of light S is placed as placed at a distance L in front of the center of the plane mirror of width D is hanging vertically on a wall. ठीक है, इसको हवा में हमने क्या वर्टिकली लटका रखा है। A man walks in front of the mirror along a line parallel to the mirror. एक मैन जो है वो इस लाइन पे क्या है, मूव कर रहा है, ठीक है। एट अ डिस्टेंस 12 दे रखी है। As shown below the distance over which the man can see the image of the light source in the mirror. तो देखो जरा, पहले तो हम वो रीजन फाइंड कर लेते हैं कि भाई जिस रीजन से इस इमेज को देखा जा सकता है। तो देखो इस सोर्स से लाइट निकलेगी, एक्सट्रीम पोजीशन यहां पर रिफ्लेक्शन होगा you, clear. इधर एक्सट्रीम पोजीशन यहां पर रिफ्लेक्शन होगा इस तरह से। इस रीजन के अंदर अंदर ही इसकी रिफ्लेक्टेड रेज है वो पहुंचेंगी। ये बन जाएगी एस की इमेज एस डैश, इधर से डिस्टेंस एल पर, क्लियर। तो देखो इस इमेज से जो रिफ्लेक्टेड रेज जो है वो केवल इस रीजन में पूछेंगी, तो केवल यही रीजन है जिसमें से जो मैन है वो इमेज को देख सकता है। मतलब हमें ये वाली लेंथ वाई कैलकुलेट करनी है। अब बेसिक ज्योमेट्री लगानी है बस। तो मैं देखना जरा, इस ट्रायंगल को देखो, एक तो ये ट्रायंगल और एक ये ट्रायंगल, दोनों बिल्कुल सिमिलर ट्रायंगल है। तो सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है कि उसमें साइड्स का रेशो क्या होता है, सेम होता है। तो देखो साइड्स का रेशो लगाता हूं मैं, इसका बेस, इस ट्रायंगल का बेस कितना है डी, इस ट्रायंगल का बेस कितना है वाई, क्लियर। इस ट्रायंगल में ये हाइट कितनी है एल, इस ट्रायंगल की हाइट कितनी हो जाएगी टू एल और एल थ्री एल। तो यहां से तुम साफ साफ देख सकते हो वाई की वैल्यू आ गई थ्री डी। तो जो ये हमारे पास ये जो लाइन है, इस लाइन पर थ्री डी इस डिस्टेंस तक, थ्री डी डिस्टेंस तक जो है मैन इस सोर्स की इमेज को देख सकता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास first option. Okay, next question की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट देखें जरा, क्या बोला है इसमें, what is the position and nature of image formed by lens combination shown in figure. Focal length हमको दे रखी है, उनके बीच का सेपरेशन भी हमें दे रखा है टू सेंटीमीटर, ऑब्जेक्ट की पोजीशन बता रखी है और फाइनल पोजीशन के बारे में पूछा है कि फाइनल पोजीशन जो है वो बी से कितने डिस्टेंस पे और क्या उसका नेचर है। तो देखना, एक तो मैं यहाँ क्लियर कर दूं कि कोई भी जो लेंस है ना उसके लिए साइन कन्वेंशन की जो वैल्यू है उस हिसाब से तुम उसके रियल इमेज बनी या वर्चुअल इमेज मिली वो डायरेक्ट देख सकते हो। कि अगर यू की वैल्यू उसके लिए पॉजिटिव है, पॉजिटिव नेगेटिव कैसे देखते हैं पता ही है कि लाइट के डायरेक्शन में पॉजिटिव और उसके अपोजिट में नेगेटिव। तो यू की वैल्यू अगर पॉजिटिव है तो वो हमारे पास वर्चुअल ऑब्जेक्ट, you की वैल्यू नेगेटिव है तो रियल ऑब्जेक्ट। क्लियर। इमेज के करस्पॉन्डिंग अगर बात करूं तो उल्टा हो जाता है, वी की वैल्यू पॉजिटिव है तो रियल इमेज और वी की वैल्यू अगर नेगेटिव है तो वर्चुअल इमेज आती है लेंस के लिए। मिरर में यही रहता है यू और वी दोनों का रिलेशन। क्लियर।
तो यहाँ जरा पता लगाते हैं कि कौन सी इमेज कहाँ बन रही है, देखना जरा। तो इसके लिए बात करूं फर्स्ट लेंस के लिए तो ऑब्जेक्ट की पोजीशन जो हो गई वो माइनस ट्वेंटी पे हो गई, फोकल लेंथ दे रखी है इसके लिए फाइव सेंटीमीटर कन्वर्जिंग लेंस है, तो इसके लिए v की वैल्यू आ जाएगी u into F upon u plus F। तो ये वैल्यू आ गई v equal to minus hundred upon minus का फिफ्टीन, तो प्लस का ट्वेंटी बाई थ्री, प्लस का ट्वेंटी बाई थ्री मतलब सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। तो यहाँ से ये इमेज जो बनी है वो यहाँ बनी है। तो देखो फर्स्ट लेंस के लिए v की वैल्यू प्लस में आई है, तो ये हो गया रियल इमेज I one, किसके लिए, फर्स्ट लेंस के लिए, जिसकी पोजीशन है इस लेंस से ए पॉइंट से ट्वेंटी बाई थ्री पर, तो ये है तुम्हारा ट्वेंटी बाई थ्री। पर तुमसे ये नहीं पूछा, तुमसे पूछा फाइनल इमेज। तो रेज जो है बेसिकली इससे आ रही होंगी, हो क्या रहा होगा, यहां से रेज आ रही होंगी और फिर हमारे पास इन लेंस पर, इस लेंस पे क्या है इंसिडेंट हुई होगी। तो अब ये जो ऑब्जेक्ट बना है I one, ये जो ऑब्जेक्ट I one बना है ये सेकंड लेंस के, ये जो इमेज बना है I one वो सेकंड लेंस के लिए ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगा और फाइनल इमेज बनाएगा। तो उसके लिए बात करते हैं। हाँ भाई, तो सेकंड लेंस के लिए ये डिस्टेंस ट्वेंटी बाई थ्री है, ये टू है, तो ये आ जाएगा हमारे पास twenty minus twenty by three, twenty by three minus two, twenty by three minus two, क्योंकि ये ट्वेंटी बाई थ्री ये टू है, तो ये डिस्टेंस हो जाएगी ट्वेंटी बाई थ्री माइनस टू मतलब फोर्टी बाई थ्री सेंटीमीटर। तो इस लेंस के लिए यू की वैल्यू तो हो गई प्लस में फोर्टी बाई थ्री सेंटीमीटर, और डाइवर्जिंग लेंस है इसलिए फोकल लेंथ की वैल्यू माइनस में लेंगे। तो यहां से इमेज की पोजीशन आएगी u into F upon U plus F। तो ये वैल्यू आ गई यहां से माइनस का forty upon minus one, three तो कैंसिल हो गया, तो ये वैल्यू आ गई प्लस का सेवेंटी। मतलब इससे जो फाइनल इमेज बनी है वो यहां से सेवेंटी सेंटीमीटर पे यहां बनी है और प्लस में आई है मतलब रियल इमेज बनी है। तो मैं कह सकता हूं फाइनल इमेज जो है वो हमारे पास क्या रही होगी, इस बी पॉइंट से आगे की तरफ 70 सेंटीमीटर पे होगी, रियल रही होगी। तो करेक्ट आंसर जो क्या हो जाएगा 70 centimetre from point B at right real, तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेसिकली अगर तुम रे डायग्राम बनाओ तो एक्चुअल में रे डायग्राम यहाँ रहा क्या रहा होगा समझना जरा, कि यहां से रे आई यूं इस तरह से, इसने डाइवर्ज कर दिया, तो अगर ये लेंस नहीं होता तो यहाँ ये कन्वर्ज करती तो I one image बनती, अब इसने डाइवर्ज कर दिया तो इमेज जो है वो यहाँ बनी है आई टू। ये है तुम्हारा final position. Clear. Next question की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखें जरा। हाँ भाई, नाइन में क्या बोला है हमसे, a plano concave lens, a plano convex lens, focal length F two, radius of curvature R and refractive index mu two. तो इसके लिए फोकल लेंथ की बात करते हो जाएगा one upon F two equal to mu two upon one minus one mu two minus one, one upon R minus one upon infinity, तो यही आ जाएगा हमारे पास एफ टू में रिलेशन। दूसरा बोला है fits exactly into a plano concave lens, focal length F one, refractive index mu one and radius of curvature R, कि इसको हमने एग्जैक्टली फिट कर दिया एक प्लेनो कॉनकेव में, तो प्लेनो कॉनकेव में इसको फिट कर दिया यूं।
तो उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर भी आर है, उसका refractive index mu, mu one बोला गया है और फोकल लेंथ एफ वन बोली है। तो इसके लिए लिखे तो वन अपॉन एफ वन की वैल्यू हो जाएगी mu one upon one minus one, one upon R, वो भी माइनस के साथ, तो ये आ जाएगा। लेंस मेकर्स फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो तुम इजीली। अब क्या बोला है, इस कॉम्बिनेशन के लिए इफेक्टिव फोकल लेंथ बताओ, तो क्या कर सकते हो, वन अपॉन एफ इफेक्टिव, हमें पता है कि लेंस जब वेरी क्लोज होते हैं तो वन अपॉन एफ इफेक्टिव लिखा जा सकता है one upon F one plus one upon F two, तो रख दो value one upon F one की वैल्यू यहाँ से mu one minus one upon R minus में, क्योंकि तो डाइवर्जिंग लेंस बना हुआ है, plus one upon F two की वैल्यू है mu two minus one upon R. तो यहाँ से सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा mu two minus mu one by R, one जो है वो टर्म कैंसिल हो जाएंगी, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास यह है one upon F effective. One upon F effective की वैल्यू हो गई mu two minus mu one by R, तो फोकल लेंथ की वैल्यू हो जाएगी R upon mu two minus mu one. तो ऐसा जो ऑप्शन हमारे पास फोर्थ ऑप्शन दे रखा है, तो फोर्थ यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। हाँ भाई, क्वेश्चन नंबर टेन में क्या बोला हमसे, बोला formation of the real image using a biconvex lens is shown the figure. तो यहाँ अगर देखो तो यू जो है वो कहाँ है, एफ और टू एफ के बीच में, तो इमेज जो बनी है लार्ज बनी है, मैग्नीफाइड बनी है और टू एफ से बाद में बनी है, ठीक है भाई। अब क्या बोला, पूरे के पूरे सेटअप को हमने इमर्ज कर दिया in water without disturbing the object and screen position. Screen भी वहीं की वहीं है और you object भी वहीं का वहीं है, केवल लिक्विड भर दिया है। तो बताओ what will one observe on the screen, की स्क्रीन पे क्या ऑब्जर्व होगा, तो समझना कि देखो अभी अगर इसके लिए अगर हम लेंस फॉर्मूला लगाएं तो बोल सकते हैं one upon V equal to हो जाएगा one upon U plus one upon F. कुछ फोकल लेंथ है कुछ यू है, तो इसके करस्पॉन्डिंग we की ये पोजीशन मिल गई। अब तुम जैसे ही इसमें लिक्विड फिल करोगे तो लिक्विड में इसकी फोकल लेंथ कुछ और आ जाएगी एफ डैश, तो अब इसके लिए लिखा जाएगा वन अपॉन बी डैश, नया भी हो जाएगा one upon U plus one upon F dash. अब देखो यू को तो चेंज इन्होंने किया नहीं है, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट तो डिस्टर्ब की नहीं है, U same, but focal length change हो गई, एफ डैश आएगी तो बी की जगह भी बी कोई नई वैल्यू आएगी बी डैश। मतलब जो इमेज पहले इस स्क्रीन पे बन रही थी अब वो स्क्रीन पे तो नहीं बनेगी चाहे कहीं बने, क्लियर। अब वो स्क्रीन पे नहीं बनेगी चाहे कहीं बने, तो हम कह सकते हैं कि भाई क्या इफेक्ट आएगा, इमेज डिसअपियर, स्क्रीन से इमेज क्या हो जाएगी, डिसअपियर हो जाएगी, स्क्रीन पे इमेज मिलेगी नहीं। तो थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, क्लियर। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखें जरा, बोला an upright object is placed at a distance 40 centimetre in front of a convergent lens. कि ये हमारे पास एक कन्वर्जिंग लेंस हो गया, इसके सामने यहां कहीं एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है इससे 40 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर, ठीक है। फोकल लेंथ दे रखी है इस कन्वर्जिंग लेंस की 20 सेंटीमीटर। साथ में बोला है a converging mirror of focal length 10 centimetre is placed at a distance of 60 centimetre on the other side of the lens. तो लेंस के अदर साइड में यहां कहीं 60 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर एक कन्वर्जिंग मिरर, बोले तो कॉनकेव मिरर ये रखा है और इसकी फोकल लेंथ दे रखी है हमें 10 सेंटीमीटर।
तो बोला है फाइनल इमेज की साइज और पोजीशन हमें बतानी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो जरा कि ये जो ऑब्जेक्ट है ना, बेसिकली अगर तुम देखो तो ये 20 सेंटीमीटर फोकल लेंथ और ये 40 पे रखा हुआ है, मतलब ये 2F पर है। तो 2F पर अगर ऑब्जेक्ट है तो इमेज भी 2F पर बनाता है लेंस, कन्वर्जिंग लेंस। तो मैं कह सकता हूं इसकी इमेज जो है वो यहां बन जाएगी 40 पर डाउनवर्ड, और सेम साइज की होगी और रियल होगी। क्लियर। अब मिरर के लिए देखो, ये ऑब्जेक्ट इस मिरर के लिए, ये जो इमेज बनी है वो इस मिरर के लिए ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगी। ये डिस्टेंस यहां से कितनी हो गई, 60 माइनस 40, 20 सेंटीमीटर। अब देखो फोकल लेंथ 10, डिस्टेंस है 20, मतलब ये जो पॉइंट है इस मिरर के लिए सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया। तो इसकी अगर इमेज बताऊं तो ये जो मिरर है इसकी इमेज इन्वर्टेड बनाएगा, सेम साइज की बनाएगा और रियल बनाएगा। क्लियर। अब ये जो इमेज बनी है आई टू, वो इस लेंस के लिए अगर अगर तुम देखो तो ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगी और फाइनली इसकी इधर बन जाएगी इमेज। कुल मिला के हो क्या रहा है, यहां से रे आएगी, इस पर रिफ्लेक्ट होगी, फिर रिफ्लेक्ट होगी, फिर रिफ्लेक्ट होगी, फिर फाइनल इमेज बनाएगी हमारे पास। क्लियर। तो रिफ्लेक्शन से इमेज I one बनी, रिफ्लेक्शन से आई टू बनी, अब अगेन रिफ्लेक्शन होगा इस लेंस पर, तो 40 सेंटीमीटर जो है इसके लिए, इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस you की तरह बिहेव करने लग जाएगा। तो अगेन मैं बोल सकता हूं कि आई टू जो है इस मिरर के, इस लेंस के लिए टू एफ पर रखा हुआ है, तो इसकी इमेज जो है वो यहां बन जाएगी इन्वर्टेड और सेम साइज की और रियल। तो मैं साफ साफ कह सकता हूं कि फाइनल इमेज जो है वो लेंस से 40 सेंटीमीटर पर सेम साइज का बनेगा और मिरर से 100 सेंटीमीटर पर सेम साइज का बनेगा। तो अगर हम ऑप्शन अगर देखें तो 40 100 वाला तो है ही नहीं, 40 वाला बोला है कि 40 centimetre from the convergent mirror same size as the object, तो सेम साइज तो है बट कन्वर्जेंट मिरर से तो 100 सेंटीमीटर हो गया। 40 centimetre from the convergent lens, बिल्कुल सही बात है, कन्वर्जेंट लेंस से 40 सेंटीमीटर पे and same size as the object, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 11 का हमारे पास third option. Okay, next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 देखें जरा। बोला in figure the optical fibre is L equal to 2 metre long. ये जो लेंथ दे रखी है ऑप्टिकल फाइबर की वो दे रखी है हमें 2 मीटर। साथ में बोला है the diameter of the optical fibre D is 20 micrometre. If a ray of light is incident on one end of the fiber at angle theta 1 equal to 40 degree, the number of reflections it makes before emerging from the other end is close to. Clear है क्या कि भाई यहां पर अगर तुम देखो तो यहां से रे निकली, यहां पर टीआईआर हुआ, यहां टीआईआर हुआ, हर जगह टीआईआर होता जाएगा। तो इमर्ज होने से पहले इससे लगभग कितने टीआईआर होंगे वो हमसे पूछा। क्लियर? तो देखना जरा, तो इस पॉइंट पर जो रिफ्लेक्शन हुआ है पहले इसके करस्पॉन्डिंग में थीटा टू निकाल लेता हूं। तो स्नेल्स लॉ लगाते हैं तो one sine forty equal to mu, mu की वैल्यू दे रखी है one point three one Mu sine theta two. Clear? तो साइन थीटा टू की वैल्यू आ गई हमारे पास, साइन फोर्टी की वैल्यू है पॉइंट सिक्स फोर, ये वैल्यू दे रखी है वन पॉइंट थ्री वन, ये अप्रॉक्स वन बाई टू है। अप्रॉक्स वन बाई टू मतलब थीटा टू की जो वैल्यू है वो अप्रॉक्स कितनी आएगी, थर्टी डिग्री। क्लियर? ठीक है भाई, थीटा टू की वैल्यू थर्टी डिग्री है अप्रॉक्स। तो एक रिफ्लेक्शन में ये कितना डिस्टेंस आगे चलेगा वो एक्स कैलकुलेट कर लेता हूं। तो देखो टेन थर्टी, टेन थर्टी की वैल्यू वन बाई रूट थ्री ये लिखी जा सकती है डी अपॉन एक्स। तो एक्स की वैल्यू आ गई D root three micrometre. D की वैल्यू बेसिकली माइक्रोमीटर में रखेंगे तो ये आ गई एक्स की वैल्यू डी रूट थ्री। अब देखो एक रिफ्लेक्शन में इतनी डिस्टेंस चला, टोटल डिस्टेंस अपन को पता है, टोटल लेंथ जो कवर करनी है, तो नंबर ऑफ रिफ्लेक्शंस आ जाएंगे, नंबर ऑफ रिफ्लेक्शंस आ जाएंगे हमारे पास टोटल लेंथ अपॉन एक रिफ्लेक्शन में चली हुई डिस्टेंस। तो सॉल्व कर लो इसे, तो टू अपॉन डी की वैल्यू दे रखी है ट्वेंटी माइक्रोमीटर, मतलब minus six into root three, तो ये वैल्यू आ गई ten to the power five by root three. Divide कीजिए तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास फाइव सेवन सेवन थ्री फाइव के अराउंड। क्लियर? हमसे अप्रॉक्स वैल्यू पूछिए तो ये जो वैल्यू है हमारे पास फिफ्टी सेवन थाउजेंड के इक्वल है। तो इमर्ज होने से पहले जो अप्रॉक्स हमारे पास रिफ्लेक्शंस जो हैं वो होंगे हमारे पास fifty seven thousand. Okay, next question की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखें जरा क्या बोला है, a convex lens of focal length twenty centimetre. ये हमारे पास एक कॉन्वेक्स लेंस है जिसकी फोकल लेंथ हमें ट्वेंटी सेंटीमीटर गिवन की है। And a concave mirror having their principal axis along the same lines, ठीक है, इसी के दोनों के जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो कॉमन है, are kept eighty centimetre apart from each other, कि यहां से एटी सेंटीमीटर पे, यहां से एटी सेंटीमीटर पे ये एक मिरर रखा हुआ है यहां पर, और मिरर है कॉनकेव मिरर, ठीक। और क्या बोला है, the concave mirror is to the right of the convex lens, बिल्कुल। When an object is kept at a distance 30 centimeter to left of the convex lens, कि यहां से यहां एक 30 सेंटीमीटर पे हमने क्या रख दिया, एक ऑब्जेक्ट रख दिया। Clear? Its image remains at the same position even if the concave mirror is removed. The maximum distance of the object from mirror for which the concave mirror by itself would produce a virtual image would be. समझ जरा ध्यान से कि भाई क्वेश्चन में ये बोला है कि इससे इमेज मान लो यहां कहीं बन गई, साफ साफ तुम देख रहे हो ऑब्जेक्ट जो है वो एफ और टू एफ के बीच में, तो इमेज मान लो यहां कहीं बन गई। अब बोल रहा है कि इमेज जो है ना यहां मिरर हो चाहे ना हो, मिरर हो चाहे ना हो, इमेज यहीं बन रही है। मतलब मैं पक्का कह सकता हूं ये जो पॉइंट है ना, ये जो पॉइंट वो पक्का सेंटर ऑफ कर्वेचर है। क्यों? क्योंकि भाई जब हमारे पास इसकी इमेज यहां बनी है तो अगर मिरर नहीं है तो तो इमेज यहां है ही, मिरर अगर रख दिया जाए तो भी यही इमेज बने, मतलब ये पॉइंट पक्का सी होना चाहिए इसके लिए।
क्लियर? ठीक है भाई, आगे क्या बोला है? ठीक है, तो पूछा है हमसे the maximum distance of the object from mirror for which this concave mirror by itself would produce a virtual image would be. ठीक है, अब एक बार तो पहले जरा मैं ये इसकी डिस्टेंस फाइंड कर लेता हूं जरा कितनी है, तो देखें। तो लगाते हैं हम जरा लेंस फॉर्मूला, u पता है, f पता है, v निकालते हैं, तो v की वैल्यू हो जाएगी u into f upon u plus f, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस का 600 अपॉन माइनस टेन, तो ये वैल्यू आ गई 60 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर। तो ये डिस्टेंस रही होगी 20 सेंटीमीटर, मतलब इसके लिए आर आ गया 20, तो फोकल लेंथ हो गई 20 सेंटीमीटर। अब हमसे पूछा है कि ऑब्जेक्ट की ये जो इमेज बनी है, इस इमेज की मिरर से कितनी डिस्टेंस होनी चाहिए हमारे पास ताकि ये जो है इमेज प्रोड्यूस करे वो वर्चुअल हो। हमें पता है कि कॉनकेव मिरर वर्चुअल इमेज तब प्रोड्यूस करता है जब ऑब्जेक्ट उसके किस किसमें पोल और फोकस के बीच में आ जाए। तो देखो हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए, इसके पोल और यहां कहीं फोकस होगा, ऑब्जेक्ट को अगर हम यहां कहीं लेके आ जाएं फोकस के जस्ट पाथ में, तो ये हमें पोल से मैक्सिमम डिस्टेंस मिलेगी जिसपे हम रख के क्या ले सकते हैं, उसकी वर्चुअल इमेज गेन कर सकते हैं। तो ये जो डिस्टेंस है पोल से या बोल दो मिरर से, वो रही होगी फोकल लेंथ मतलब लगभग 10 सेंटीमीटर के इक्वल रही होगी। ये तो आर है ना, 10 सेंटीमीटर के इक्वल रही होगी। क्लियर? यही क्वेश्चन में हमसे पूछा है। क्या पूछा है? The maximum distance of object from mirror for which this concave mirror by itself would produce a virtual image. तो वर्चुअल इमेज प्रोड्यूस करने के लिए maximum distance focal length 10 centimetre के इक्वल रही होगी। करेक्ट आंसर आ जाएगा इसका हमारे पास सेकंड ऑप्शन, ठीक है, थर्ड 10 सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं जरा, question number 14, a concave mirror of face, concave mirror for face viewing has focal length of 0.4 meter। कि ये कॉनकेव मिरर है, इसकी फोकल लेंथ दे रखी है हमें 0.4 metre. The distance at which you hold the mirror from your face in order to see your image upright with a magnification of 5। ठीक है, कि यहां से आपको अपना फेस जो है बेसिकली you object की पोजीशन पूछिए, ये कितनी डिस्टेंस पे रखना चाहिए जिससे जो इमेज मिली है हमें वो 5 टाइम्स मिली है, साथ में कैसी मिली है, अपराइट, अपराइट की अपराइट मिली मतलब इरेक्ट मिली। तो बेसिकली हमें बनाना है कॉनकेव मिरर से इरेक्ट इमेज। इरेक्ट कब बनती है? जब वर्चुअल इमेज बनती है। तो मैं साफ साफ कह सकता हूं मैग्निफिकेशन है प्लस फाइव, ऑब्जेक्ट जो है तुम्हारा पोल और फोकस के बीच में कहीं रहा होगा। अब फोकल लेंथ दे रखी है हमें पॉइंट फोर, तो जो भी आंसर है यू का वो पॉइंट फोर से तो कम आने वाला है। तो ऐसे हमारे पास तीन ऑप्शन है, तो हमें बेसिकली चेक करना पड़ेगा कैलकुलेट करके। तो करते हैं जरा चेक। तो देखो मैग्निफिकेशन की वैल्यू है प्लस फाइव, मैग्निफिकेशन होता है माइनस वी अपॉन you, तो वी की वैल्यू आ गई माइनस फाइव you. अब लगा दो mirror formula, mirror formula v होता है v Mirror formula one upon V plus one upon U equal to one by F. तो यहाँ से वन अपॉन वी की जगह रख सकते हैं minus five U plus one upon U equal to one by F. तो ये आ गया हमारे पास minus one by five plus one minus का प्लस का four by five U equal to one by F. तो यहाँ से यू की वैल्यू आ गई, देखो यू की वैल्यू आ गई हमारे पास फोर एफ बाई फाइव। इतनी पोजीशन पे रखना चाहिए, वैल्यू रख दो तो फोर बाई फाइव, एफ की वैल्यू हमारे पास कॉनकेव है तो इसलिए माइनस पॉइंट फोर, तो ये वैल्यू हो गई हमारे पास, जरा अलग से कैलकुलेशन कर देता हूँ इसकी। यू की वैल्यू हो गई हमारे पास माइनस का वन पॉइंट सिक्स बाई फाइव, तो minus zero point three two metre. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास फोर्थ ऑप्शन। मिरर से हमें फेस को पॉइंट थ्री टू मीटर पे होल्ड करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं जरा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। हाँ भाई, क्या बोला है? A concave lens of focal length 20 centimeter produces images of the same magnification 2. ये कॉनकेव लेंस है, सॉरी कॉन्वेक्स लेंस है, और सेम मैग्निफिकेशन डबल साइज की जो क्या है हमारे पास वो इमेज प्रोड्यूस कर रहा है। बोला है when an object is kept at two distances x1 and x2, x1 greater than x2 है from the lens, then the ratio of x1 and x2। हमें पता है कि भाई जो लेंस जो है ना वो दो केसेस में हमें मैग्नीफाइड इमेज देता है। एक तो कब, जब ऑब्जेक्ट F और 2F के बीच में हो तो हमें मैग्नीफाइड इमेज मिलेगी तो डबल मिल जाएगी यहाँ, बट रियल मिलेगी। दूसरा, जब ऑब्जेक्ट जो है F और O के बीच में हो तो यहां भी हमें मैग्नीफाइड इमेज मिल जाएगी, बट वो इमेज कैसी होगी, वो हमारे पास इरेक्ट होगी, वर्चुअल होगी। तो दोनों ही केस है। ये है बेसिकली आपका x1, इस ये है बेसिकली हमारे पास x1 इस रियल इमेज के करस्पॉन्डिंग, और ये है हमारे पास इसके करस्पॉन्डिंग x2 virtual image के करस्पॉन्डिंग। इन्हीं का रेशियो पूछा है तो कोई दिक्कत नहीं है। मैग्निफिकेशन अगर इसके करस्पॉन्डिंग देखो x1 के करस्पॉन्डिंग तो माइनस में लेना पड़ेगा क्योंकि इन्वर्टेड है, और उसके करस्पॉन्डिंग प्लस में लेना पड़ेगा। तो plus minus two equal to हम लिख सकते हैं v upon you, तो v की वैल्यू आ जाएगी plus minus two U. U ही यहाँ पर x1 x2 है। लेंस फॉर्मूला लगाओ तो लेंस फॉर्मूला अपन बोल सकते हैं one upon v minus one upon U equal to one by F. तो वन अपॉन we की जगह plus minus two U minus one upon U equal to one by F. अब इस रिलेशन को काम में लो, एक बार तो प्लस ले लो, एक बार माइनस ले लो, इजीली तुम्हारे पास x1 x2 की वैल्यू आ जाएंगे। क्लियर? तो जब माइनस लेंगे तो x1 आ जाएगा, कितना आएगा देखो, माइनस लेते हैं तो minus one upon U minus one upon two U minus one upon U equal to one by F. तो ये आ गया हमारे पास minus three by two U equal to one by F. तो यहाँ से यू की वैल्यू आ गई, u basically x one है, इसकी वैल्यू आ गई हमारे पास minus three F by two. अब अगर प्लस ले लेते हैं तो one upon two U minus one upon U equal to one by F, ये एक्स टू देगा, तो ये आ गया minus one upon two U equal to one by F. तो यहाँ से यू या बोल दो एक्स टू की वैल्यू आ गई माइनस एफ बाई टू। अब हमसे यानी एक्स वन एक्स टू का रेशो पूछा तो साफ साफ दिखाई दे रहा है कि X one ratio X two जो है हमारे पास वो हो जाएगा हमारे पास थ्री रेशो वन, मतलब सेकंड जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ओके, ये जो है बेसिकली लेंस के जो स्पेशल केसेज हैं उस पर बेस्ड क्वेश्चन है, याद होने चाहिए, डायरेक्ट काम आते हैं हमारे पास। आगे बढ़ते हैं जरा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर 16 बोला है a thin convex lens L refractive index 1.5 is placed on a plane mirror M. When a pin is placed at A such that OA equal to 18 centimeter. Its real inverted image is formed at A itself as in the figure. When a liquid of refractive index mu L is filled between the lens and the mirror, यहाँ फिल कर दिया ये, तो ये भी एक तरह से लेंस बन जाएगा बाद में। अब क्या हुआ, the pin has to moved to point A dash such dash O A dash की वैल्यू 27 दे रखी है to get its inverted and real image at A dash itself. The value of mu L पूछिए। समझना जरा क्वेश्चन क्या है कि पहले तो ये केस दे रखा है कि हमारे पास थ्री बाई टू का mu equal to three by two का एक लेंस रेडियस ऑफ कर्वेचर में मान लेता हूँ आर, तो फोकल लेंथ आ जाएगी one upon F one equal to mu two upon mu one minus one, one upon R one minus one upon R two, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास एफ वन की वैल्यू are. Clear. दूसरे केस में क्या किया है, यहीं पर ये लेंस था, ठीक है, इसी के साथ यहीं पर क्या किया हमने, एक लिक्विड भर दिया म्यू एल का, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो एफ टू लिखा जाएगा तो वो हो जाएगा one upon F two equal to mu L upon one minus one, one upon R one minus का minus one upon R two, ठीक है। तो यहाँ से वन अपॉन एफ टू की वैल्यू आ गई हमारे पास minus mu L minus one by R. अब समझ जरा कहानी क्या है कि यहां भी मिरर था और यहां भी मिरर था। कि पहले इस कॉम्बिनेशन की बात करें तो देखो लेंस और मिरर का कॉम्बिनेशन अपने आप में एक मिरर बनाएगा, तो इसके करस्पॉन्डिंग फोकल लेंथ निकालता हूं मैं इस कॉम्बिनेशन की। तो इसकी कॉम्बिनेशन की बोलेंगे हम one upon F effective equal to one upon F mirror minus two F lens. Clear. तो यहां से अपने पास एफ इफेक्टिव की वैल्यू आ गई हमारे पास Minus F one by two, minus में आई है मतलब डेफिनेटली मैं बोल सकता हूँ ये कॉनकेव मिरर की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। इस केस में अगर बात करूँ तो यहाँ पर लिखेंगे one upon F effective equal to one upon F M minus two one upon convex का फोकल लेंथ प्लस कॉनकेव का फोकल लेंथ, क्लियर। तो यहाँ एफ इफेक्टिव आ गया हमारे पास, यह आ गया वन अपॉन माइनस में one upon two one upon F one plus one upon F two, यहाँ भी कॉनकेव मिरर बनेगा, क्लियर। अब क्वेश्चन में बोला है कि जब ये केस था ना तो यहां से ए पॉइंट पर एक पिन रखी है, उसकी रियल इन्वर्टेड इमेज ए पर ही मिली और ये डिस्टेंस है 18 सेंटीमीटर। मतलब पक्का कह सकता हूं कि इस कॉनकेव मिरर के लिए इसका जो इफेक्टिव कॉनकेव मिरर जो बन रहा है उसके लिए ये पॉइंट पक्का सेंटर ऑफ कर्वेचर है। मतलब ये जो 18 सेंटीमीटर जो है ना इसके लिए 2 इंटू एफ इफेक्टिव है पहले केस में, तो एफ इफेक्टिव की वैल्यू क्या रही होगी यहां से 9 सेंटीमीटर, क्लियर। तो ये वैल्यू जो है वो 9 सेंटीमीटर रही होगी, क्लियर। दूसरे केस में बोला है कि यहां पर अब हमें ऑब्जेक्ट को ए डैश पे रखना पड़ेगा जिससे रियल इन्वर्टेड इमेज मिली है, मतलब पक्का अब ए डैश वाला पॉइंट इस इफेक्टिव मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर रहा होगा, तो ओ ए डैश की जो वैल्यू है अब यहां पर टू इंटू नया वाला एफ इफेक्टिव रही होगी, रेडियस ऑफ कर्वेचर रही होगी बेसिकली। तो नए एफ इफेक्टिव की वैल्यू आ गई यहाँ से ट्वेंटी सेवन बाई टू, तो ये जो वैल्यू है हमारे पास ये रही होगी twenty seven by two, clear. अब करना क्या है, हमें म्यू एल फाइंड करना है, एफ टू की वैल्यू हमें म्यू की फॉर्म में पता है, तो जस्ट दोनों इक्वेशन को काम में लेके हमें म्यू कैलकुलेट करना है बस, ठीक है। तो देखें जरा, हाँ भाई, तो रखते हैं वैल्यू, तो one upon two one upon F one, F one की वैल्यू यहाँ से तुम सीधा लिख सकते हो, ये वैल्यू देखो माइनस में क्योंकि कॉनकेव चल रहा है सब कुछ, मैंने साइन नहीं लिखा, ये माइनस माइनस में सब कुछ, तो यहाँ से एफ वन की वैल्यू आ गई एटीन, तो one upon eighteen, clear, plus one upon F two, one upon F two की जगह यहां से रख दो तो ये आ जाएगा minus mu L minus one upon R, और आर की वैल्यू अगर तुम ध्यान से देखो तो एफ वन और आर सेम है, मतलब एफ वन की वैल्यू are की वैल्यू भी कितनी है eighteen, equal to twenty seven by two, two से टू गया, ठीक है। तो ये आ गया one upon eighteen minus mu L minus one upon eighteen equal to one upon twenty seven. Eighteen को यहां से कॉमन लेके इधर ले जाओ तो ये वैल्यू हो गई टू बाई थ्री, तो यहां से बन गया one minus mu L plus one equal to two by three, ठीक है।
तो ये आ गया two minus two by three equal to mu L, तो म्यू एल की वैल्यू आ गई six minus two by three, तो ये आ गया अपने पास फोर बाई थ्री। मतलब हमने जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो भरा है वहां पर लिक्विड जो भरा है वो four by three refractive index का रहा होगा। बेसिकली कैलकुलेशन बड़ी है बस इस क्वेश्चन में, कुछ खास कॉन्सेप्ट वाली कहानी ज्यादा नहीं है। कॉन्सेप्ट क्या था, देखो एक तो इसमें मिरर लेंस मेकर फॉर्मूला काम में ले लिया, दूसरा सिल्वरिंग काम में ले लिया, तीसरा सेंटर ऑफ कर्वेचर वाला कॉन्सेप्ट काम में ले लिया कॉनकेव मिरर के लिए। आगे बढ़ते हैं जरा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन देखें, बोला है one plano convex and plano concave lens of same radius of curvature R but of different material are joined side by side as on the figure. If the refractive index of materials are mu one and mu two then the focal length of the combination पूछा है। क्लियर? तो पहले इसके लिए बात करते हैं। तो इसके लिए अगर बोला जाए तो वन अपॉन एफ वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन अपॉन एफ वन हो जाएगा हमारे पास mu one upon one minus one, one upon infinity minus one upon minus का आर। ठीक है, तो इसकी फोकल लेंथ आ गई हमारे पास वन अपॉन एफ वन की वैल्यू आ गई mu one minus one by R. Similarly इसका निकाल सकते हैं, तो वन अपॉन एफ टू हो जाएगा अपने पास mu two upon one minus one, lens maker formula लगा रहा हूं मैं, one upon R one minus one upon R two, तो ये वैल्यू आ गई वन अपॉन एफ टू की mu two minus one upon minus R. हमें निकालना है इफेक्टिव फोकल लेंथ, तो एफ इफेक्टिव हो जाएगा one upon F one plus one upon F two, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास R mu one minus one minus mu two plus one, इससे ये गया तो एफ इफेक्टिव आ गया R upon mu one minus mu two. Clear, R upon mu one minus mu two, तो करेक्ट आंसर हो गया हमारे पास थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन देखें जरा। एटीन में क्या बोला है, the graph shows how the magnification M produced by a thin lens varies with image distance v. What is the focal length of the lens used? Clear? Magnification का v के साथ रिलेशन दे रखा है। देखो लेंस में क्या होता है हमारे पास, लेंस फार्मूला हमारे पास one upon v minus one upon u equal to one by F. इसको क्या करें अपन, ऊपर नीचे v से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो v से मल्टीप्लाई करते ही बन जाएगा one minus v upon u equal to v by F. ये हो गया अपने पास लेंस के लिए मैग्निफिकेशन। तो यहाँ से m की वैल्यू आ गई हमारे पास one minus v by F. Clear? अब तुम इस अगर ग्राफ को देखो तो बिल्कुल लीनियर रिलेशन आ रहा है b के साथ, जिसका स्लोप जो है वो वन अपॉन एफ है। क्लियर? तो यहां अगर मैं स्लोप देखूं, स्लोप की वैल्यू आएगी हमारे पास वन अपॉन एफ, तो स्लोप कितना आएगा देखो, तो यहां से देख ले अपन इस जगह से, तो ये हाइट कितनी हो गई सी, ये कितना हो गया हमारे पास बी, तो टेन थीटा हो गया हमारे पास सी अपॉन बी, तो फोकल लेंथ आ गई बी बाई सी, तो फोर्थ हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, बोला a concave a concave mirror has radius of curvature 40 centimetre, इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर हमें दे रखी है, 40 सेंटीमीटर, मतलब फोकल लेंथ हो गई इसकी 20 centimetre. It is at the bottom of a glass that has water filled up to height 5 centimeter. If a small particle is floating on the surface of water, its image as seen from directly above the glass is at a distance d. कि भाई ऊपर से देखने पर इसकी जो इमेज बनी ना इसमें, उसकी डिस्टेंस जो दिखाई दी हमें क्या दिखाई दी है, d दिखाई दी है from the surface of the water. The value of d is close to, ठीक है, समझना जरा क्या कहानी है कि भाई यहां से कोई देखने वाला ऑब्जर्वर जो देख रहा है तो इससे क्या होगा, एक तो डायरेक्टली देख सकता है, दूसरा इसने बोला है कि इसकी जो इमेज है ना यहां कहीं दिखाई दी है सरफेस से डी डिस्टेंस पर, तो वो कैसे बनेगी पहले तो वो समझते हैं कि भाई यहां से रे आई होगी यूं और रिफ्लेक्ट हो गई होगी यूं और इस तरह से रिफ्लेक्ट होकर ऊपर पहुंच गई होगी। दूसरी रे की बात अगर मैं करूं कि भाई यहां से रे आई मान लो इस तरह से यूं, ये जो डिस्टेंस है 5 सेंटीमीटर पे फोकल लेंथ 20 है, तो डेफिनेटली यहां से इस तरह से ये रिफ्लेक्ट होगी और यहां से फाइनली डेंसर से रेयरर की तरफ जाते हुए इस तरह से रिफ्लेक्ट हो जाएगी, तो फाइनली हमें यहां इमेज दिखाई देगी। क्लियर है क्या? सुनना जरा क्या होगा, एक बार फिर से बनाता हूं मैं ये कि ऑब्जेक्ट से ये जो रे आएगी वो तो नॉर्मल के अलोंग आई, नॉर्मल के अलोंग चलेगी, नॉर्मल के अलोंग रिफ्लेक्ट हो गई। क्लियर? अब इधर जो रे आएगी सेंटर ऑफ कर्वेचर यहां कहीं है, नॉर्मल आएगा इस तरह से ही, तो रे जो है वो ऐसे कहीं रिफ्लेक्ट होगी, तो एक तो इमेज बनेगी इन दोनों के इंटरसेक्शन से इधर कहीं। क्लियर? दूसरा अगर मैं बात करूं तो यहां रिफ्लेक्ट होगी इस तरह से, तो इन दोनों रिफ्लेक्टेड रेज के इंटरसेक्शन से यहां बनेगी, ये I one, ये आई टू। ये रेज ऑब्जर्वर तक पहुंची है तो ये उसे आई टू दिखाई देगी, तो बेसिकली ये डिस्टेंस उसने डी पूछी है कि अपेरेंट डेप्थ तो है ना इस आई टू की, वो कितनी है। क्लियर? अब समझना जरा कैसे कैलकुलेट करेंगे इसे। तो पहले तो मैं इसी के लिए बात करता हूं मिरर के लिए। तो मिरर के लिए ऑब्जेक्ट जो है वो 5 सेंटीमीटर पे, तो इमेज की अगर बात करूं तो v की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास U F upon U minus F. U की वैल्यू है माइनस फाइव सेंटीमीटर, फोकल लेंथ है माइनस ट्वेंटी क्योंकि कॉनकेव मिरर है, तो minus five minus minus plus का ट्वेंटी, तो v की वैल्यू आ गई हंड्रेड अपॉन फिफ्टीन प्लस का, तो ये वैल्यू आ गई ट्वेंटी बाई थ्री सेंटीमीटर। मतलब इमेज जो है यहां से ट्वेंटी बाई थ्री पर बनी है। अब तुम अगर देखो तो five plus twenty by three ये वाटर के अंदर हाइट है, कितनी है five plus twenty by three, मतलब थर्टी फाइव बाई थ्री सेंटीमीटर जो है, thirty five by three centimetre जो है वो हमारे पास इसके अंदर की हाइट है, ये हाइट, ये हाँ सरफेस से ये हाइट, ये हाइट है। क्लियर? हमें इसकी एपेरेंट हाइट पे ये आई टू दिखाई देने वाला है, तो ये हमें निकालनी है कि भाई इस I one की एपेरेंट डेप्थ कितनी है। तो हम बोल सकते हैं I one की एपेरेंट डेप्थ आएगी हमारे पास mu two upon mu one into actual height. तो म्यू टू है हमारे पास ऑब्जर्वर का मीडियम वन, और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें दे रखा है 1.33 मतलब फोर बाई थ्री, और साथ में एक्चुअल हाइट हमें पता है थर्टी फाइव बाई थ्री। तो यहाँ से अपेरेंट डेप्थ आ गई हमारे पास, ये आ गई हमारे पास एट, एट पॉइंट सेवन फाइव सेंटीमीटर या बोल दो एट पॉइंट एट एट सेंटीमीटर। तो इतनी डेप्थ पर हमें जो है वो फाइनल इमेज उसकी दिखाई देने वाली है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। देखें जरा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या बोल रहा है। बोला है कि भाई a transparent cube of side D, ठीक है, made of material of refractive index mu two is immersed in a liquid of refractive index mu one. चारों तरफ म्यू वन इसका सराउंडिंग मीडियम है। म्यू वन की वैल्यू जो कम है मतलब सराउंडिंग रेरर है, इसका स्लैब का जो है हमारे पास म्यू टू वो ज्यादा है, डेंसर है। Rays incident on the surface A B as shown in figure, theta पर आई है। Total internal reflection takes place at point A. इस पॉइंट पे हमें क्या कराना है, टीआईआर कराना है। देन थीटा मस्ट सेटिस्फाई, किस इक्वेशन को थीटा सेटिस्फाई करेगा। क्लियर। तो देखो ये थीटा है, ये एंगल में मान लेता हूं आर, तो ये भी हो जाएगा आर। पहले तो स्नेल्स इक्वेशन लगाते हैं, तो स्नेल्स लॉ से अगर लगाएं तो ए बी सरफेस पे तो देखिए तो अपन बोल सकते हैं mu one sine theta equal होना चाहिए म्यू टू साइन are के। क्लियर। तो यहां से साइन are की हमारे पास वैल्यू आ गई mu one by mu two sine theta. Clear. अब ये आर है तो ये एंगल, सॉरी ये आर नहीं, ये 90 माइनस are हो जाएगा हमारे पास। ये जो 90 माइनस are है यहाँ टी आई आर होने के लिए ये होना चाहिए ग्रेटर देन सी, मतलब साइन 90 माइनस are मतलब कॉस आर की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन साइन सी होनी चाहिए। दोनों तरफ साइन लिया बस मैंने। क्लियर। कॉस आर की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन साइन सी, बस रिलेशन काम में लेना ये, तो अपने आप हमारे पास कंडीशन आ जाएगी। तो देखो ये साइन are पता है, इससे कॉस आर निकालो तो ये वैल्यू आ जाएगी one minus sine square theta, तो mu one square mu two square sine square theta की वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए साइन सी से, साइन सी की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास mu one by mu two. Further solve करते हैं तो रूट हटा दो, स्क्वायर हो गए, ठीक है। तो रिलेशन क्या मिल गया, रिलेशन मिल गया हमारे पास one minus mu one by mu two का whole square is greater than mu one by mu two का whole square sine square theta. इसको डिवाइड कर दो इधर तो रिलेशन मिल जाएगा mu two by mu one का whole square minus one greater than sine square theta, तो रूट ले लो साइन थीटा, तो थीटा की वैल्यू लेस देन होनी चाहिए sine inverse under root mu two by mu one का होल स्क्वायर माइनस वन से, ये आ जाएगा हमारे पास करेक्ट आंसर। तो देखें जरा ऑप्शन में क्या दे रखा है, तो भाई थीटा की वैल्यू जो है वो कम होनी चाहिए, थीटा की वैल्यू कम वाले हमारे पास शुरुआत के दो रिलेशन है, तो sine inverse mu two square upon mu one square minus one से कम होनी चाहिए, तो सेकंड हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, 21 नंबर क्वेश्चन बोला है a thin lens made of glass refractive index 1.5 of focal length 60 centimetre is immersed in a liquid of refractive index 1.42. If its focal length in liquid is FL, then the ratio of FL by F. कि पहले इसकी फोकल लेंथ F दे रखी है, तो हम बोल सकते हैं वन अपॉन एफ की वैल्यू होगी mu two upon mu one, मतलब three by two upon one minus one, radius of curvature के हिसाब से one upon R one minus one upon R two. Clear? ये तो है इनिशियल फोकल लेंथ। जब सराउंडिंग में एफ एल डाल दिया तो तब रिफ्रैक्टिव फोकल लेंथ की वैल्यू आ जाएगी mu two upon refractive index दे रखा है one point four two minus one, one upon R one minus one upon R two. Clear? दोनों का डिवाइड कर दो, दोनों का डिवाइड करें तो ये वैल्यू आ जाएगी F L by F equal to three by two, ये बन जाएगा वन बाई टू, यहाँ ये हो जाएगा हमारे पास three by two into one point four two minus one, ये आ जाएगा एफ एल बाई एफ का रेशियो। अब बस इसे सॉल्व करना है हमें, तो ये वैल्यू आएगी, देखो सॉल्व करते हैं इसे, तो ये आ जाएगा one upon two three minus by two into one point four two, two से टू गया तो ये वैल्यू आ गई one point four two divided by three में से टू पॉइंट एट फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिक्सटीन, वन पॉइंट वन सिक्स, ठीक है, जीरो पॉइंट वन सिक्स, तो जीरो से जीरो गया, ये वैल्यू आ गई one forty two by sixteen, ठीक है। ये जो रेशियो है अप्रोक्स कितना आएगा, अप्रोक्स आ गया हमारे पास नाइन, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास नाइन, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का सेकंड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 22 देखे जरा, बोला an object is gradually moving away from the focal focal point of a concave mirror, कि ये हमारे पास एक कॉनकेव मिरर, ये इसका फोकस हो गया, और फोकस से हम away from the mirror object को मूव करा रहे हैं, तो मैग्निफिकेशन और पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट के बीच में रिलेशन पूछा है। तो हमें पता है ऑब्जेक्ट जब हमारे पास फोकस पे होती है तो इमेज बनती है इन्फिनिटी पर वेरी लार्ज, मतलब ग्राफ अगर मैं बनाऊं एम और यू के बीच में, तो एफ पर हमें क्या मिलना चाहिए, एफ पर हमें इन्फिनिटी को अप्रोच करना चाहिए। अब ऑब्जेक्ट जैसे जैसे दूर जाएगा तो इमेज पास आती जाएगी, तो हमें पता है ऑब्जेक्ट दूर जाने पर इमेज पास आती है तो इमेज की साइज जो है वो छोटी होती जाती है हमारे पास, मतलब मैग्निफिकेशन जो है वो डिक्रीज होता जाएगा। तो इस तरह का ग्राफ आना चाहिए जो एफ के पास इन्फिनिटी को अप्रोच करे, तो जो हमारे पास थर्ड है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास third. Clear? Two F fourth option को अगर हम देखें तो देखो ये एफ पर इन्फिनिटी के बजाय कुछ कोई फाइनाइट वैल्यू बता रहा है मैग्निफिकेशन की, इसलिए रॉन्ग है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 23। क्या बोला है इसमें? बोला भाई vessel of depth 2h is half filled with a liquid of refractive index 2 root two and the upper half with refractive index root two. The liquid are immiscibles. The apparent depth of the inner surface of the bottom of the vessel. कि भाई ये वेसल है, इसमें h height तक तो भरा हुआ है 2 रूट टू, फर्दर h height तक भरा हुआ है हमारे पास रूट टू, और अपेरेंट डेप्थ पूछी है। तो इस तरह के केसेज में अगर मान लो ये म्यू वन है, ये म्यू टू है, ये एच वन है, ये एच टू है, यहाँ पर मान लो हमारे पास कोई म्यू नोट वाला मीडियम है जिसमें से आप देखा जा, देख रहे हो, तो अपेरेंट डेप्थ की वैल्यू आती है हमारे पास ऑब्जर्वर वाला upon mu one H one plus observer वाला अपॉन लिक्विड का म्यू टू एच टू, इस तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सीधा फॉर्मूला लगाना है बस। तो हम बोल सकते हैं एच डैश की वैल्यू आएगी, यहाँ से देखो तो म्यू नॉट तो है air upon two root two H plus mu naught तो है air upon root two H, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास three by two root two H, इतनी अपेरेंट डेप्थ आएगी। तो three by two root two को हम फर्दर क्या लिख सकते हैं, रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीपल कर दो, three root two by four H, तो करेक्ट आंसर आएगा हमारे पास सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 में क्या बोला, there is a small source of light at some depth below the surface of water, refractive index four by three in a tank of large cross sectional area, surface area, neglecting any reflection from the bottom and absorption of by the water, percentage of light that emerge out of the surface is। कि भाई ये हमारे पास एक वाटर भरा हुआ है जिसमें म्यू की वैल्यू हमारे पास फोर बाई थ्री, इससे किसी एच डेप्थ पे मान लो यहाँ कोई पॉइंट सोर्स है जिससे लाइट निकल रही होगी, क्लियर। अब जो ये एक्सट्रीम कंडीशन की बात करूं तो जब लाइट यहां पर क्रिटिकल एंगल पर स्ट्राइक करेगी वो इस तरह से ग्रेजिंग इमरजेंस देगी, उससे ज्यादा एंगल पर जो आएंगी वो इमिट नहीं करेंगी। तो कुल मिला के यहां से अगर मैं देखूं तो किसी आर डिस्टेंस तक ही जो लाइट है वो क्या कर पाएगी, इमर्ज कर पाएगी, क्लियर। और उस टाइम ये जो एंगल है वो क्रिटिकल एंगल रहा होगा, ऐसा ही आर यहां, ऐसा ही आर इधर, चारों तरफ यहां एक पूरा का पूरा सर्कल बन रहा होगा। इस सर्कल से ही इस लाइट सोर्स की लाइट इमिट करेगी, बाकी जगह नहीं करेगी, क्लियर। तो देखो ये एंगल कितना है हमारे पास सी, तो ये सॉलिड एंगल बना लेता हूं मैं इस डिस्क का, इस सोर्स पे बना हुआ सॉलिड एंगल, जिसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी सॉलिड एंगल की value two pi one minus cos plane angle, तो कॉस सी, क्लियर। अब देखो सोर्स से तो इसके चारों तरफ थ्री डी में पूरे के पूरे स्फेरिकली या बोल सकते हो रेडियली रेज निकल रही है, पूरे के पूरे फोर पाई एंगल पे रेज निकल रही होंगी। उस फोर पाई में से केवल इतना पार्ट जो है वो इस डिस्क से बाहर निकल रहा है, तो मैं कह सकता हूं परसेंटेज अगर निकालो आपकी कितना परसेंटेज बाहर निकला है, तो वो निकलेगा जितना बाहर निकला upon total produce into hundred, इतना परसेंटेज बाहर निकला होगा। अब वैल्यू रख दो तो टू पाई ये हो गया अपना हमारे पास one by two one minus cos C, ठीक है, तो साइन सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, साइन सी की value water air medium interface के लिए हो जाएगी one upon mu four by three, तो कॉस सी की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास रूट सेवन बाई फोर, ये वैल्यू पुट कर दो यहाँ, तो one minus root seven by four into hundred, ये सॉल्व कर तो ये वैल्यू आएगी हमारे पास वन सिक्सटीन पॉइंट नाइन परसेंट के अराउंड। तो हम बोल सकते हैं सेवनटीन परसेंट जो है लाइट जो है इस वाटर सरफेस से बाहर इमिट करेगी, बाकी नहीं करेगी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 25 देखें जरा, बोला a point object in air is in front of a curved surface of a plano convex lens, plano convex lens जिसका हमें म्यू दे रखा है थ्री बाई टू, साथ में रेडियस ऑफ कर्वेचर की वैल्यू दे रखी है थर्टी सेंटीमीटर, और पूछा है हमें then the focal length of the lens, focal length पूछिए। सीधा लेंस फॉर्मूला अप्लाई करें तो हम बोल सकते हैं one upon F equal to mu two upon mu one minus one, one upon R one minus one upon R two. तो यहाँ से वन अपॉन एफ की वैल्यू आ गई हमारे पास, वन अपॉन एफ की वैल्यू आ गई हमारे पास one by two into one by thirty, तो यहाँ से फोकल लेंथ की वैल्यू आ गई सिक्सटी सेंटीमीटर। इसी ने यही पूछा है कि सेंटीमीटर में फोकल लेंथ कितनी होगी, तो सिक्सटी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, बोला spherical mirror is obtained as, uh, as shown in the figure from a hollow glass sphere. If an object is positioned in front of the mirror, what will be the nature and magnification of the image of the object? Special cases पे बेस्ड क्वेश्चन है हमारे पास कि जो भाई ऑब्जेक्ट की पोजीशंस अगर हमें दे रखी हो तो हम इमेज के बारे में कमेंट कर सकें। तो यहाँ अगर तुम ध्यान से देखो तो देखें जरा क्या बोला है, spherical mirror is obtained as in the figure from a hollow glass sphere. अगर तुम देखो तो भाई इसके डायग्राम से हम बोल सकते हैं कि इसके लिए एट वाला जो पॉइंट है ना, ये है इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्लियर, इस सर्कल का साफ साफ दिखाई दे रहा है। ये हो गया हमारे पास जीरो, ये है सिक्सटीन, तो ये मिड पॉइंट हो गया, सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया एट। मतलब इसकी फोकल लेंथ कितनी है हमारे पास फोर सेंटीमीटर। क्लियर। ऑब्जेक्ट को अगर मैं देखूं तो ऑब्जेक्ट जो है वो सी और इंफिनिटी के बीच में, तो इमेज कहां बनेगी, इमेज बनेगी हमारे पास सी और एफ के बीच में, जो कि हमारे पास स्मॉल होगी, रियल होगी और हमारे पास इन्वर्टेड होगी। तो हम कह सकते हैं इमेज, इमेज जो हमारे पास इन्वर्टेड आएगी, रियल आएगी और अनमैग्नीफाइड आएगी, उल्टा, वास्तविक एवं अनावर्धित। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास third option. Clear. Next question देखें जरा, बोला a light ray enters in a solid glass sphere of refractive index mu equal to root three at angle sixty degree. तो ये नॉर्मल यहां से सिक्सटी डिग्री पर ये लाइट एंटर की है, यहां रिफ्रैक्ट होगी, ठीक है, फर्दर यहाँ रिफ्लेक्ट भी हुई है और कुछ पोर्शन इसका रिफ्लेक्ट भी हुआ है। तो बोला इन दोनों के बीच का ये एंगल कितना, ये पूछा हमसे। क्लियर? तो मैं पहले इस एंगल की बात करता हूँ, ये आर तो सिमेट्री से ये भी आर हो जाएगा। तो स्नेल्स लॉ लगाते हैं फर्स्ट सरफेस पे, तो हम बोलेंगे साइन सिक्सटी इक्वल टू हो जाएगा mu sine r. Sine sixty की वैल्यू हो गई root three by two, root three से रूट थ्री गया, साइन are की वैल्यू हाफ, मतलब आर आ जाएगा हमारे पास थर्टी डिग्री। तो ये एंगल हमें पता लग चुका है थर्टी है, तो ये भी थर्टी। अब देखो सिक्सटी से आई थर्टी पे गई, तो थर्टी से आएगी तो सिक्सटी पे जाएगी, तो अपन स्नेल्स लॉ से ये भी बोल सकते हैं ये एंगल सिक्सटी होगा। अब ये देखो ये आई, ये रिफ्लेक्शन हुआ है, तो I equal to are से ये एंगल कितना हो जाएगा थर्टी। कोई दिक्कत? ठीक है भाई। अब देखना जरा, ये थर्टी है, ठीक है, ये है थर्टी, ये है सिक्सटी, ये एंगल थीटा फाइंड करना है। तो इस लाइन पे बनने वाला टोटल एंगल कितना होना चाहिए वन एटी। तो 60 प्लस थर्टी नाइनटी, थीटा की वैल्यू 90 रही होगी तभी जाकर टोटल 180 आएगा। तो मैं कह सकता हूं रिफ्रैक्टेड और रिफ्लेक्टेड रेज के बीच का एंगल 90 डिग्री रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 देखें क्या बोला इसमें, an observer can see through a small hole on the side of a jar, radius दे रखी है 15 centimetre, at a distance at a point of height 15 centimetre. इसको ये डायरेक्टली देख सकता है होल से, मतलब ये 15 है, ये 15 है, तो ये 30 हो गया, ये भी कितना हो गया 15 रेडियस है, तो ये टोटल हो जाएगा 30, मतलब ये एंगल जो है ना 45 है हमारे पास। अब क्या बोला है इसमें, When the jar is filled with a liquid up to a height 30 centimeter, the same observer can see the edge of the bottom of the jar if the refractive index of the liquid is n by 100, then the value of n पूछ। क्लियर? अब क्या किया हमने, अब इस इस जार को हमने 30 सेंटीमीटर तक एक लिक्विड से भर दिया, जिसकी वजह से हम इसके बॉटम को भी देख पा रहे हैं। तो हो क्या रहा है कि यहां से रेज आई यूं, क्लियर, ये रिफ्लेक्शन हुआ, तो इस पॉइंट से जो रेज आ रही है वो रिफ्लेक्ट होके आई में पहुंच रही है। अब क्लियर, इस पॉइंट को भी वो देख पा रहा, तो इसका ये म्यू पूछा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैं मान लेता हूं एंगल आर, क्लियर, इसको मान लेता हूं अपन एंगल आर, ठीक है। अब देखना ये 45 है, मतलब ये और ये कितने रहे होंगे, सेम रहे होंगे 15 15, तो ये भी कितना रहा होगा 15, ये हाइट कितनी है 30, तो मैं यहां से टेन are की वैल्यू बता सकता हूं। टेन are की वैल्यू आ जाएगी यहां से 15 अपॉन थर्टी, मतलब वन बाई टू। तो यहां से साइन are की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, साइन are की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वन अपॉन रूट फाइव, ठीक है, वन अपॉन रूट फाइव। अब स्नेल्स लगा दो इस सरफेस पे, तो हम बोलेंगे one sine forty five equal to mu sine r की वैल्यू रूट फाइव, तो यहाँ से म्यू की वैल्यू आ गई हमारे पास रूट फाइव बाई टू, ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वन पॉइंट फाइव एट। इसको अगर अपन वन अपॉन हंड्रेड के फॉर्म में लिखें तो आ जाएगा वन फिफ्टी एट अपॉन हंड्रेड, तो एन की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से one fifty eight. Clear. Next question की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 29 बोला इसमें when an object is kept at a distance of 30 centimetre from a concave mirror, कि ये हमारे पास एक कॉनकेव मिरर है और इससे हमने एक ऑब्जेक्ट को यहाँ 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे रखा है। The image is formed at a distance of the of 10 centimetre from the mirror, कि इमेज जो है 10 सेंटीमीटर पे बना है मिरर से। If the object is moved with a speed of 9 centimeter per second, the speed in centimeter per second with which image move at the instant. ठीक है, ऑब्जेक्ट की स्पीड दे रखी है यहाँ पर v object 9 centimetre per second, u की वैल्यू दे रखी है 30, v की वैल्यू दे रखी है 10 और vi पूछा है। तो देखो ऑब्जेक्ट और इमेज की जो पोजीशन है वो मिरर के रेस्पेक्ट में हमें पता होती है 1 upon v plus one upon u equal to one by f. Differentiation कर दो टाइम के रेस्पेक्ट में तो ये मिल जाएगा 1 upon v square d v by d t, मतलब v i with respect to m. इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो minus one upon u square d u by d t, मतलब v naught with respect to m, focal length का डिफरेंशिएशन जीरो। तो यहाँ से रिलेशन आ गया v I m equal to minus v upon u का whole square v naught m. अब एम मिरर की स्पीड की कोई बात नहीं की गई है, तो ये मिरर की वेलोसिटी तो हो गई जीरो, तो वी आई की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस we upon you का स्क्वायर we not. अब देखो वी की वैल्यू दे रखी है टेन, you की वैल्यू दे रखी है थर्टी का होल स्क्वायर, ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी दे रखी है नाइन सेंटीमीटर पर सेकेंड, तो यहाँ से ये रिलेशन आ गया हमारे पास minus one centimetre per second. तो इमेज जो है वो वन सेंटीमीटर पर सेकेंड से मूव कर रही होगी। करेक्ट आंसर आ जाएगा ट्वेंटी नाइन का वन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी देखें। इसमें बोला था distance between an object and screen is hundred centimetre, कि ये एक ऑब्जेक्ट है और एक स्क्रीन है, उसके बीच की जो डिस्टेंस है कैपिटल डी वो हमें बोली है हंड्रेड सेंटीमीटर। साथ में बोला है a lens can produce real image of the object on the screen for two different positions, कि भाई लेंस को जो है हम स्क्रीन पर इमेज बना रहे हैं, स्क्रीन पर इमेज बना रहे हैं रियल ऑब्जेक्ट की, मतलब डेफिनेटली कॉन्वेक्स लेंस है। क्वेश्चन जो है वो डिस्प्लेसमेंट मेथड के ऊपर है कि भाई टू डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन में हमें इमेज जो मिली है वो स्क्रीन पर मिली है। The distance between these positions is 40 centimetre, कि इन दोनों पोजीशन के बीच का जो डेल्टा एक्स जो है वो दे रखा है हमें 40 सेंटीमीटर। तो पूछा पावर क्या होगी, तो देखो इसके लिए सीधा हमें रिलेशन पता है कि फोकल लेंथ की वैल्यू आती है हमारे पास d square minus delta x, उनके बीच के सेपरेशन का स्क्वायर अपॉन फोर डी। इसका अगर उल्टा कर दो तो वन अपॉन एफ पावर मिल जाएगी, जो कि आ जाएगी four D upon D square minus delta x square. Value रखते हैं तो फोर इंटू डी की वैल्यू दे रखी है हंड्रेड सेंटीमीटर मतलब वन मीटर, डी की वैल्यू वन मीटर का स्क्वायर माइनस डेल्टा एक्स दे रखा है हमें फोर्टी मतलब पॉइंट फोर का स्क्वायर, पॉइंट फोर का स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास पॉइंट वन सिक्स।
Clear? Point one six solve करें तो यहाँ से जो पावर है वो हमारे पास डायप्टर में आ जाएगी, जिसकी वैल्यू आएगी हमारे पास four point seven six dioptre. Clear? अब इसने एन अपन हंड्रेड की फॉर्म में पूछा है तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास फोर सेवेंटी सिक्स आ जाएगी एन की वैल्यू। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखें जरा क्या बोला है इसमें। For a concave lens of focal length F, the relation between object and image distance U और वी के बीच में ग्राफ बनाया है बेसिकली कॉन्केव लेंस के लिए, कॉन्केव लेंस के लिए। तो देखो ये होता है हमारे पास कॉन्केव लेंस, ये है हमारे पास कॉन्केव लेंस, ठीक है। अब इसके लिए अगर मैं बात करूं तो भाई ऑब्जेक्ट को अगर मैं एकदम लेंस से चिपका दूं, ऑप्टिकल सेंटर पे रख दूं तो इमेज भी यहीं बन जाएगी, मतलब u equal to zero पर v भी जीरो होगा। क्लियर? ऑब्जेक्ट को अगर मैं शिफ्ट कराते हुए इन्फिनिटी पर लेके आ जाऊं तो इमेज भी जो है वो कहां शिफ्ट हो जाएगा, वो हमारे पास वो फोकस को अप्रोच करेगा। मतलब एक चीज तो क्लियर है, v और u का ग्राफ बनाया जाए तो इनिशियली दोनों जीरो हैं, और जब v, जब हमारे पास u infinity होगा तो v जो है वो f को अप्रोच करना चाहेगा। इस तरह का ग्राफ आना चाहिए कि v बढ़ते बढ़ते f को अप्रोच करेगा, क्योंकि इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट अगर है तो इमेज कहां बन जाएगी, फोकस पे, अदरवाइज बीच में रहेगी। क्लियर? इस दौरान अगर मैं देखूं तो कभी भी ऐसा नहीं होने वाला कि ऑब्जेक्ट की जो इमेज की जो पोजीशन है वो ऑब, ऑब, सॉरी इमेज की जो पोजीशन है वो ऑब्जेक्ट के इक्वल हो जाए। क्लियर? क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है वो हमारे पास काफी तेज रफ्तार से दूर जाएगा, इमेज जो है उतने टाइम में केवल एफ तक ही जाएगा, तो कभी भी सेम नहीं होने वाली है। तो हमें वो ग्राफ ढूंढना है जिसमें इस तरह की शेप आए और वी और यू कभी सेम नहीं हो। तो वी और यू कभी सेम नहीं हो, मतलब वी और यू वाली जो v equal to you वाली लाइन जो इस ग्राफ को कट नहीं करेगी, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास third option. Clear? Next question की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। 32 में क्या बोला है, A compound microscope consists of an objective lens of focal length 1 centimeter, ये f naught दे रखा 1 centimeter, and eyepiece length of 5 centimeter, ये हमें एफ ई की वैल्यू दे रखी है 5 सेंटीमीटर, ठीक है, are separated by distance 10 centimeter। साथ में बोला था distance between the object and the objective lens, कि ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्टिव लेंस के बीच में ये you not हमसे पूछा है, ताकि at which the strain on eye is minimum. Eye में जो स्ट्रेन जो है मिनिमम है, मतलब इमेज जो बनी है फाइनल वो इन्फिनिटी पे बनी है। फाइनल इमेज अगर इन्फिनिटी पर बनी है तो यहाँ जो इमेज बनी होगी, इंटरमीडिएट जो इमेज बनी होगी वो डेफिनेटली एफ ई पर होगी। मतलब ये आ गया हमारे पास 5 सेंटीमीटर, तो ये डिस्टेंस रही होगी हमारे पास 5 सेंटीमीटर। तो इस ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए हमें एफ पता है, वी पता है, यू निकालना है, तो रिलेशन लगा देते हैं भाई। तो one upon V One upon V minus one upon U equal to one by F. तो यहाँ से वन अपॉन यू की वैल्यू आ गई हमारे पास one upon five minus one, तो यू की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस फाइव बाई फोर। ठीक है, अब डेफिनेटली इधर बोल सकते हैं कि भाई लेफ्ट में होनी चाहिए ऑब्जेक्ट, तो माइनस उसी को बता रहा है, केवल वैल्यू की अगर बात करो तो फाइव बाई फोर सेंटीमीटर आएगी। अब इसने जब नीचे फोर्टी बना रखा है तो टेन से ऊपर नीचे मल्टीपल कर दो तो एन की वैल्यू या फिफ्टी रही होगी। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। थर्टी टू में बोला है a prism of angle A equal to one degree has a refractive index one point five, a good estimate for the minimum angle of deviation in degree is close to n upon ten. तो देखो किसी भी थिन प्रिज्म के लिए एंगल देख रहा है यहाँ पर, एंगल यहाँ साफ साफ दिखाई दे रहा है कि वन डिग्री है मतलब थिन प्रिज्म है, और एक थिन प्रिज्म के लिए जो एंगल ऑफ डेविएशन लिखा जाता है वो आता है A into mu minus one. Clear, ठीक है। अब ये एंगल ऑफ इंसिडेंस पे डिपेंड नहीं करता, तो ये फिक्स है उसके लिए, चाहे कितना ही एंगल रखो ये फिक्स आएगा एक पर्टिकुलर म्यू और ए के करस्पॉन्डिंग। क्लियर, तो यही मिनिमम है, यही मैक्सिमम है। ठीक है, तो ए की अगर बात करें तो ए की वैल्यू दे रखी है वन डिग्री, म्यू की वैल्यू वन पॉइंट फाइव माइनस वन, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास पॉइंट फाइव डिग्री, या ऐसे बोल सकते हो फाइव बाई टेन। तो यहाँ से एन की वैल्यू तुम साफ साफ दिख दे सकते हो, एन की वैल्यू यहाँ पर फाइव रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। बोला a point, a point light object is placed at a distance of one metre in front of a convex lens. की ये हमारे पास एक कॉन्वेक्स लेंस है और इसके सामने वन मीटर की डिस्टेंस पर एक पॉइंट ऑब्जेक्ट रखा गया है of focal length f equal to zero point five metre. A plane mirror is placed at a distance two metre behind the lens. यहां से टू मीटर की डिस्टेंस पर एक प्लेन मिरर रख दिया। तो the position and nature of the final image formed by the system, ठीक है, फाइनल इमेज के बारे में पोजीशन और नेचर बताने। तो देखो जरा कि भाई यहां से जो रेज निकलेंगी, तुम अगर ध्यान से देखो तो ये पॉइंट फाइव है तो ये वन है, मतलब टू एफ हो गया बेसिकली। तो इसकी रियल इमेज बनेगी यहां टू एफ पर ही, मतलब वन पर, ये हो गया वन मीटर। क्लियर। अब देखो ये वन मीटर तो ये भी वन मीटर, ये जो है रियल ऑब्जेक्ट हो गया मिरर के लिए, तो इसकी वर्चुअल इमेज जो बनेगी वो बनेगी यहां कहीं पीछे, ये भी वन तो ये भी वन। अब ये जो वन है ये रेज जो है फाइनली, ये मैंने थोड़ा सा ऊपर की तरफ बना दी है ताकि क्लियर दिखे, ये रेज जो है फाइनली इस लेंस पे पहुंचेंगी और इमेज बनाएंगी, तो उसके करस्पॉन्डिंग अपन निकालते हैं जरा पोजीशन। तो इसकी लेंस डिस्टेंस हो गई थ्री मीटर, लेंस फॉर्मूला लगाते हैं, ये ऑब्जेक्ट की तरह वेव करेगा अब लेंस के लिए, तो वी की वैल्यू आ जाएगी U F upon U plus F, U की वैल्यू माइनस थ्री, एफ की वैल्यू पॉइंट फाइव अपॉन यू की वैल्यू माइनस थ्री, एफ की वैल्यू पॉइंट फाइव, तो वैल्यू आ गई हमारे पास minus three into point five upon minus का टू पॉइंट फाइव, माइनस से माइनस गया, इससे गया ये हमारे पास फाइव टाइम्स, तो v की वैल्यू आ गई थ्री बाई फाइव, मतलब जीरो पॉइंट सिक्स मीटर। मतलब इमेज जो बनने वाली है इसको हमने, अब ये ऑब्जेक्ट है तो इसके करस्पॉन्डिंग प्लस की डायरेक्शन ये रही होगी, तो फाइनल इमेज यहां बनेगी पॉइंट सिक्स पर। अब प्लस में आई है मतलब डेफिनेटली रियल इमेज होगी, तो फाइनल इमेज यहां बनेगी। इसकी अगर मैं मिरर से डिस्टेंस देखूं तो टू प्लस पॉइंट सिक्स, तो टू पॉइंट सिक्स डिस्टेंस आएगी मिरर से, वो भी रियल नेचर की। तो देखो जरा one metre from the mirror नहीं, two point six metre from the mirror real होगी, ठीक है भाई। तो फोर्थ हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव बोला a double convex lens has power P, एक डबल कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, इसकी पावर हमें पी दे रखी है, सेम रेडियस ऑफ कर्वेचर है, ठीक है, are both sides R R है, ठीक है भाई। The radius of curvature of a surface of a plano convex lens made of the same material with one point five P each, ठीक है, कि भाई इसका म्यू है, इसकी पावर अगर मैं लिखूं तो वन अपॉन एफ की वैल्यू लिखी, लिखी जाएगी हमारे पास mu upon one minus one two by R, one upon R one minus one upon R two किया है बेसिकली, ठीक है। ये पावर दे रखी है अपन को पी। बोला है कि the radius of curvature of the surface of a plane plano convex, की एक प्लेनो कॉन्वेक्स लिया, उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर मान लो आर डैश, इसकी पावर लिखी जाए तो पावर कितनी दे रखी है वन पॉइंट फाइव पी। ये लिखा जाएगा अपने पास सेम मटेरियल तो mu one upon mu two minus mu two upon mu one minus one, one upon R dash, क्योंकि are to तो इन्फिनिटी हो गया। आर डैश की वैल्यू पूछिए, दोनों को डिवाइड कर देते हैं, तो ये आ गया हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास इक्वेशन वन नाम देते हैं इसको, इक्वेशन टू नाम देते हैं, वन बाई टू कर दो तो ये बन जाएगा one upon two by three equal to two by R upon one upon R dash. तो ये वैल्यू आ गई two by three equal to two R dash by R, तो आर डैश की वैल्यू आ गई आर बाई थ्री, मतलब करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास थर्टी फाइव में फर्स्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखें। बोला इसमें a short object of height hundred centimeter lies before the central axis of a spherical mirror whose focal length has absolute value forty centimeter. Clear है क्या? एक स्फेरिकल मिरर है जिसकी फोकल लेंथ हमें दे रखी है फोर्टी सेंटीमीटर। क्लियर, ठीक है। The image of object produced by the mirror is of height twenty-five centimeter and has the same orientation of the object. One may conclude from the information. समझना जरा क्या कहानी बोली है कि एक शॉर्ट ऑब्जेक्ट है जिसकी हाइट दे रखी है हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है, lies before the central axis of a spherical mirror, हमें नहीं पता मिरर कौन सा है, whose focal length has absolute value 40 centimeter. The image of object produced by the mirror is of height 25 centimeter. Small size की इमेज मिली है हमारे पास। स्मॉल साइज की इमेज तो रियल भी मिल सकती है किसमें, हमारे पास कॉनकेव मिरर में, और वर्चुअल भी मिल सकती है कॉन्वेक्स मिरर में। And has the same orientation of the object, मतलब ऑब्जेक्ट जैसा ही ओरिएंटेशन है, मतलब पक्का इरेक्ट इमेज है, वर्चुअल इमेज है। मिरर जो रहा होगा हमारे पास वो क्या रहा होगा, वो कॉनकेव मिरर रहा होगा। तो इमेज यहाँ कहीं रही होगी, ये हमारे पास 25 सेंटीमीटर की वर्चुअल इरेक्ट स्मॉल। तो अपन साफ साफ बोल सकते हैं क्या कहानी निकलती है इससे, image is real no, image is virtual yes, virtual वाले आंसर हो सकते हैं। Opposite side of the convex mirror बिल्कुल सही बात है, opposite side of the convex, concave नहीं कॉन्वेक्स मिरर आएगा तो करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास 36 में फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा 37, बोला the angle of deviation through a prism minimum when. Angle of deviation minimum हमें तब मिलता है जब एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो एंगल ऑफ इमरजेंस के इक्वल हो जाए। तो एक तरह से हम देख सकते हैं कि इमर्जिंग रे और इंसिडेंट रे पूरी तरह से मिरर के रेस्पेक्ट में सिमेट्रिक हो गई, साथ में ये जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है दोनों सरफेस पे वो A by two A by two हो, और इंटरमीडिएट जो ये रे है ये बेस के पैरेलल हो जाए। ठीक है, अब ऑप्शन चेक करते हैं। Incident ray and emerging ray are symmetric to prism, बिल्कुल सही बात है। The refracted ray inside the prism becomes parallel to base, बिल्कुल सही बात है। Angle of incidence equal to angle of emergence, बिल्कुल सही बात है। When angle of emergence is double, no ये रॉन्ग हो गया हमारे पास, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा एबीसी, मतलब second option is the correct. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा 38, बोला same size images are formed by a convex lens when the object is placed at 20 centimeter and 10 centimeter from the lens, the focal length of the lens पूछी है। क्योंकि लेंस के केस में अगर बात करूं तो लेंस फार्मूला है 1 upon v minus one upon u equal to one by f. तो यहाँ इसको ऊपर नीचे इसको क्या करो, यू से मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ, तो ये बन जाएगा u upon v minus one equal to u by f. तो ये बन गया 1 upon magnification equal to u by f plus one. तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू आ गई हमारे पास f upon u plus f. Clear. अब एक बार तो u की वैल्यू जो है वो सामने माइनस टेन सेंटीमीटर और एक बार है माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर, और दोनों ही केसेज में जो हमें मैग्निफिकेशन जो मिला है, साइज जो मिली है इमेज की सेम मिली है। अब इमेज की साइज सेम कब मिल सकती है, देखना कि ये F to F, F to F same size तब मिल सकती है कि एक बार तो ऑब्जेक्ट एफ और टू एफ के बीच में हो तो हमें लार्ज इमेज मिल जाएगी टू एफ के बियॉन्ड, और एक बार जब मिल सकती है एफ ओ और एफ के बीच में हो तब भी हमें लार्ज इमेज मिल सकती है। दोनों में लार्ज लार्ज मिल सकती है, तो यहाँ दोनों तरह से सेम साइज की इमेज मिल सकती है। बाकी और कोई केस जो है इसमें पॉसिबल नहीं है। मतलब एक चीज तो कह सकता हूं कि मैग्निफिकेशन जो हमें एम मिलेगा, एक बार तो प्लस एम मिलेगा, एक बार माइनस एम मिलेगा। 20 वाली वैल्यू पर, 20 वाली वैल्यू पर जो हमें मिलेगा वो हमें मिलेगा माइनस का एम, और 10 वाली वैल्यू पर मिलेगा प्लस का एम। तो वही वैल्यू काम में लेके हम फोकल लेंथ निकालने वाले हैं।
ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि प्लस एम मिलेगा कब, जब ज्यादा वाली वैल्यू है, मतलब माइनस का ट्वेंटी, और माइनस एम, सॉरी ये माइनस एम कब मिलेगा जब ज्यादा वाली वैल्यू है, और प्लस एम कब मिलेगा जब इरेक्ट इमेज, इमेज बनेगी वर्चुअल वाले केस में, तो प्लस एम की वैल्यू मिलेगी F upon minus ten plus F पे। ठीक है, दोनों को डिवाइड कर देते हैं तो ये बन जाएगा हमारे पास, बना ये वैल्यू यहाँ रख दो तो ये बन जाएगा minus F upon minus ten plus F equal to F upon minus twenty plus F, F से एफ गया तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास F minus ten minus F plus ten equal to minus twenty plus F, तो ये वैल्यू आ जाएगी thirty equal to two F, मतलब फोकल लेंथ जो है वो फिफ्टीन सेंटीमीटर रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या बोला है इसमें, three rays of light namely red, blue and green are incident on the face P Q of right angle prism P Q R S on the figure. ठीक है, तो इसमें पूछा है भाई कि भाई the refractive index indices of the materials of prism for red, green and blue are given, the colour of the ray emerging out of the face P R, कि पी आर से जो बाहर कौन सी रे हमारे पास निकलेगी उसके बारे में पूछा है, मतलब उसका रिफ्लेक्शन करवाना है हमें। तो देखो जब ये रेज यहाँ आएंगी तो एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया 45 आई। अगर हमें इमर-, इमरजेंस करवाना तो हम कह सकते हैं आई की वैल्यू जो है वो सी से क्या होनी चाहिए, यहाँ कम होनी चाहिए, मतलब साइन आई की वैल्यू जो है वो साइन सी से कम होनी चाहिए। साइन आई मतलब sine forty five one by root two की वैल्यू साइन सी मतलब वन बाई म्यू से कम होनी चाहिए, तो म्यू की वैल्यू रूट टू से कम होनी चाहिए, मतलब म्यू की वैल्यू वन पॉइंट फोर one four से कम होनी चाहिए। तो जिस कलर का जो हमारे पास म्यू है वन पॉइंट फोर वन फोर से कम होगा वो बाहर निकलेगा, बाकी अंदर रिफ्लेक्शन दिखाएंगे। तो देखो वन पॉइंट फोर वन फोर से जो कम जो है म्यू वो है वन पॉइंट टू सेवन, ये दोनों तो ज्यादा हो गए, तो वन पॉइंट टू सेवन वाले जो रे है वो बाहर निकलेगी, और ये है हमारे पास रेड कलर का, तो रेड कलर की रे जो वो बाहर निकलेगी, बाकी दोनों का टी I R होने वाला है यहाँ पर। क्लियर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखें। हाँ भाई क्या बोला है इसमें, बोला है your friend is having eye sight problem. Clear, eye defect का क्वेश्चन है। She is not able to see clearly at clearly a distance uniform window mesh and appear to her a non-uniform and distorted. The doctor diagnose the person the problem as कि भाई एक तो उसे क्या है डिस्टेंस ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई दे रहे मतलब फार पॉइंट डिक्रीज हो गया, तो एक तो वो डिफेक्ट है हमारे पास मायोपिया।
क्लियर। साथ में क्या बोला है, जो इमेज उसे दिखाई दे रही है वो डिस्टॉर्टेड दिखाई दे रही है। तो डिस्टॉर्टेड इमेज दिखाई देती है हमारे रेडियस ऑफ कर्वेचर में, आई का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है, कॉर्निया का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है, उसमें डिफॉर्मेशन की वजह से, या बेसिकली आप बोल दो एस्टिग्मेटिज्म की वजह से। तो उसके पास दो डिफेक्ट जो है उसकी आई में है, एक तो है मायोपिया और एक है आई एस्टिग्मेटिज्म। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 40 का हमारे पास थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 41। हाँ भाई क्या बोला है इसमें, हाँ, असर्शन रीजन दे रखे हैं। असर्शन बोला है for a simple microscope the angular size of the object is equal to the angular size of the image. कि भाई angular size of the object की अगर बात करो तो देखो सिंपल माइक्रोस्कोप में होता क्या है कि भाई यहाँ ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है, ये एफ और ओ के बीच में अरेंज किया जाता है, तो यहाँ से रे निकली, ठीक है, इधर फोकस से पास हो गई हूँ, फिर यहाँ से जो ऑप्टिकल सेंटर से निकली थी उधर जाएंगे और फाइनली इधर कहीं इमेज बन जाएगा हमारे पास, ये इमेज। तो इमेज का एंगल देखो थीटा आई, चाहे इस ऑब्जेक्ट का एंगल देखो थीटा नॉट, दोनों के दोनों सेम है, बिल्कुल सही बात है, तो असर्शन सही है। बोला magnification is achieved as the small object can be kept much closer to the eye than 25 centimetre, hence and hence it subtends a large angle. बिल्कुल सही बात है कि अगर ऑब्जेक्ट को अगर हम जितना ज्यादा पास में लेके आएंगे आई के, तो एंगल जो है आई पर बनने वाला जो एंगल है वो उतना ही ज्यादा होता जाएगा, दूर लेके जाओगे तो ये कम होता जाएगा, और दूर लेके जाओगे तो और कम हो जाएगा। तो ये भी बिल्कुल सही बात है, क्लियर। हाँ, अब ये बोला है एक्सप्लेन कर रहा है इन दोनों, तो स्टेटमेंट तो दोनों करेक्ट है, बट एक्सप्लेन ये जो लॉजिक है ना वो इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा। हाँ भाई ठीक है, मान लिया हमने पास में लेके आओगे तो एंगल जो है वो लार्ज होता जाएगा, बट सेम है, इसकी क्या गारंटी है? तो इसकी गारंटी जो है ये रे डायग्राम से आई है। रे डायग्राम बता रहा है अभी इस चीज को कि यहाँ दोनों के लिए एंगल जो है वो सेम आया हमारे पास, तो इसलिए रीजन और असर्शन दोनों करेक्ट है बट एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास both A and R true but R is not the correct explanation of A. Next बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ। बोला a point source of light S placed at a distance 60 centimetre of centre of the plane of width 50 centimetre. इस तरह का क्वेश्चन आप ऑलरेडी कर चुके हैं, फील्ड ऑफ व्यू का एक क्वेश्चन आया था, बस यहाँ वैल्यू दे दी है, वहां पर थ्री डी आंसर आया था हमारे पास। Hang vertically on a wall, a man walks in front of the mirror along a line parallel to the mirror at a distance 1.2 meter. It sees in the figure the distance between the extreme points where he can see the image of the light source in mirror is centimeters each. ठीक है भाई, फील्ड ऑफ व्यू की लेंथ भाई फाइंड करनी है, तो इसकी इमेज यहां बन जाएगी 60 सेंटीमीटर पे, क्लियर। इतनी डिस्टेंस में देख पाएगा, लगा दो वही सिमेट्रिक सिमिलर मिरर्स का हमारे पास रेशो कि साइड्स का रेशो सेम होता है, तो देखो यहाँ हाइट कितनी है 60, वहाँ हाइट कितनी है, यहाँ हाइट कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारे पास 1.2 मीटर प्लस 60। तो इन हाइट्स का रेशो 60 अपॉन 1.2 और 60 180 सेंटीमीटर इक्वल होगा इनकी विड्थ के रेशो के, मतलब 50 अपॉन वाई के। तो यहाँ से वाई की वैल्यू कितनी आ गई, वाई की वैल्यू आ गई हमारे पास 150 सेंटीमीटर। तो आंसर आ जाएगा 42 का 150। ओके, हाँ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। क्वेश्चन नंबर 43 में पूछा है the focal length F is related the radius of curvature R of the spherical convex mirror. तो स्फेरिकल कॉन्वेक्स मिरर के लिए अगर बात करें तो देखो मिरर के लिए जो फोकल लेंथ होती है वो आर बाई टू होती है, कॉनकेव के लिए माइनस में, कॉन्वेक्स के लिए प्लस में, तो कॉन्वेक्स के लिए आंसर आ जाएगा हमारे पास फर्स्ट। देखो ये इससे ज्यादा इजी क्वेश्चन नहीं हो सकता एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर 44। 44 में क्या बोला था, refractive index of a converging lens is 1.4। एक कन्वर्जिंग लेंस है उसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.4। What will be the focal length of the lens it is placed in a medium of the same refractive index, मतलब इसका भी म्यू टू है और बाहर वाले का भी म्यू टू ही है। Clear. Assume the radius of curvature of the faces are R one R two और फोकल लेंथ पूछिए। तो देखो फोकल लेंथ होती है हमारे पास one upon F equal to lens का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपॉन सराउंडिंग का refractive index minus one, one upon R one minus one upon R two. तो ये वन माइनस वन जीरो हो गया, तो इसका इनवर्स जो है इन्फिनिटी आएगा, तो फोकल लेंथ जो है उसकी इन्फिनिटी हो जाएगी। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 45 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 में बोला है कि the deviation of a two degree, deviation of two degree is produced in in the yellow ray when prism of crown and flint glass are achromatically combined. Basically यहाँ पर हमारे पास क्या है, डिस्पर्जन नहीं हुआ लाइट का, ठीक है। Taking dispersive powers of crown and flint glass are 0.02 and 0.03 respectively, the refractive index हमें येलो ग्लास के लिए दे रखे हैं, तो refraction angle of crown prism हमने हमें पूछा है, ठीक है भाई। अब देखना पहले तो डिस्पर्सिव पावर की बात कर लेते हैं। डिस्पर्सिव पावर होती है हमारे पास mu V minus mu R upon mu Y minus one. तो यहां से mu V minus mu R की वैल्यू आ गई ओमेगा म्यू माइनस वन। अब इसने बोला है कि डिस्पर्जन जीरो है, डिस्पर्जन जीरो है मतलब एंगल ऑफ डिस्पर्जन जीरो है, जो कि होता है हमारे पास क्राउन प्रिज्म का angle A mu V minus mu R plus A dash flint prism का plus mu V dash minus mu R dash equal to ये जीरो करना है, ठीक है भाई। तो A mu V minus mu R की वैल्यू हम बोल सकते हैं ओमेगा वन साथ में mu Y one minus one plus A dash, इसकी जगह लिखा जा सकता है omega two mu Y two minus one equal to zero. Value रख दो तो यहां से एक ए डैश की वैल्यू आ जाएगी minus A omega one by omega two Mu y one minus one upon mu y two minus one, ठीक है। तो ये आ गया फ्लिंट का, ये है क्राउन का, तो ए डैश की वैल्यू आ गई माइनस ए, ओमेगा वन है, ओमेगा वन और ओमेगा टू का रेशियो आ गया two by three, mu one minus one मतलब पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा पॉइंट सिक्स, तो ये आ गया हमारे पास टू से गया थ्री टाइम्स, तो आ गया फाइव बाई नाइन, तो ए डैश की वैल्यू आ गई हमारे पास minus five A by nine. ये तो आ गया हमारे पास इनका जो डिस्पर्जन जीरो दे रखा उससे। अब हमें एक क्वेश्चन और चाहिए, तो उसके लिए बोल रखा है कि इस कंडीशन में डेविएशन एंगल है टू डिग्री येलो कलर का, तो ये रिलेशन और काम में ले लो, ठीक है। तो डेविएशन एंगल अगर अपन निकाल तो वो क्या आएगा, A into mu y minus one plus A dash into mu y two minus one, ठीक है। ये कितना दे रखा है टू डिग्री, ए की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, इसके करस्पॉन्डिंग म्यू वाई दे रखा है one point five minus one plus A dash की वैल्यू हम निकाल चुके हैं minus five A by nine, mu y की वैल्यू हमें पता है वन पॉइंट सिक्स माइनस वन, तो यहाँ से अब हमारा पास इजीली ए आएगा, तो ये आ जाएगा ए, ये हो गया हमारे पास जीरो पॉइंट फाइव मतलब ए बाई टू प्लस ये आ गया minus five A by nine, ये वैल्यू हो गई हमारे पास जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो ये वैल्यू आएगी थ्री ए बाई थ्री बच जाएगी, तो टू की वैल्यू आ गई A by two minus A by three, मतलब टू की वैल्यू आ गई ए बाई सिक्स, तो एंगल ऑफ क्राउन फ्रिज्म आ गया हमारे पास ट्वेल्व डिग्री। ओके, देखिए जरा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 बोल रहा है the image of an object placed in air formed by convex reflecting surface is at a distance of 10 metre behind the surface. कि ये कॉन्वेक्स सरफेस है, इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर है आर, इसके आगे यहां कहीं एयर में एक ऑब्जेक्ट रखी है, मान लो डी डिस्टेंस पर, इसकी जो इमेज बनी है बिहाइंड द सरफेस बनी है 10 मीटर के डिस्टेंस पे और रियल है। साथ में बोला है the image is real and is at two by three of the distance of the object, मतलब ऑब्जेक्ट अगर डी पर है तो डी का टू बाई थ्री जो पार्ट है ना वो है टेन, तो यहां से डी की वैल्यू साफ साफ दिखाई दे रही है हमें कितनी हो गई, फिफ्टीन मीटर हो गई। क्लियर। साथ में बोला है the wavelength of light inside the surface is two by three times of the wavelength in air. कि हमें पता है किसी भी मीडियम में जो वेवलेंथ होती है म्यू इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है लैम्बडा के, या बोल दो लैम्बडा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है हमारे पास म्यू के, जिसका म्यू ज्यादा है उसकी जो लैम्बडा जो है वो क्या होगी, कम होगी। तो अगर मैं म्यू मीडियम वाले में लैम्बडा निकालूं तो वहां हो जाएगी लैम्बडा बाई म्यू। क्लियर। अब इसने क्या बोला है कि भाई उस मीडियम में जो हमारे पास वेवलेंथ मिली है वो एयर के कंपैरिजन में टू बाई थ्री है, तो एयर के कंपैरिजन में टू बाई थ्री है कि भाई लैम्बडा एयर के कंपैरिजन में टू बाई थ्री है, तो बेसिकली इसको नीचे लेकर चला जाऊं तो म्यू की वैल्यू पता लग गई हमें थ्री बाई टू।
अब पूछा है, क्वेश्चन सिंपल है, देखो बस छोटी छोटी जो बातें हैं वो एक साथ इसमें इंक्लूड कराई है। बोला है radius of curvature of the curved surface is, radius of curvature निकालनी है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, हमें पता है कर्व्ड सरफेस के लिए रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला है mu two upon V minus mu one upon U equal to mu two minus mu one by R. Value रख दो बस, म्यू टू की वैल्यू थ्री बाई टू, we की वैल्यू प्लस का टेन, म्यू वन की वैल्यू वन, यू की value minus fifteen, mu two minus mu one हो जाएगा three by two minus one by one, तो one by two R, R की वैल्यू अपने आप निकल के आ जाएगी यहाँ से। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास थ्री अपॉन ट्वेंटी प्लस का one upon fifteen equal to one by two R, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास forty five plus twenty upon twenty into fifteen equal to one by two R, तो ये टेन हो गया, तो आर की वैल्यू आ गई हमारे पास one fifty by sixty five centi sorry sixty five metre. अब इसने जो बोला रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है ना वो है एक्स अपॉन थर्टीन, इसको कंपेरिजन कर लो कि एक्स अपॉन थर्टीन जो है ये इक्वल है हमारे पास वन फिफ्टी अपॉन सिक्सटी फाइव के, तो ये कितना आ गया फाइव, तो ये आ गया थर्टी, मतलब एक्स की वैल्यू जो है कितनी रही होगी, थर्टी रही होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन। तो बोला है the eye can be regarded as a single refracting surface, कि आई जो उसको सिंगल रिफ्रैक्टिंग सरफेस की तरह कंसीडर करना है। The radius of curvature of this surface is equal to that of cornea 7.8 mm, कि इसकी जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो दे रखी है 7.8 mm, ठीक है। The surface separates two media of refractive index 1 and 1.4, ये है हमारे पास 1 और इधर है हमारे पास म्यू टू 1.34, ठीक है। Calculate the distance from the refracting surface at which a parallel beam of light will come to focus, कि भाई यहां से अगर पैरेलल रे आ रही है तो वो किस पॉइंट पर फोकस होंगी, उसके लिए एफ निकालना है। तो लगाते फॉर्मूला, तो भाई mu two upon V minus mu one upon U equal to mu two minus mu one by R लगा दो, आंसर पाओ, ठीक है। तो देखो यू तो है इन्फिनिटी, ये तो जीरो हो गया, म्यू टू की वैल्यू तो म्यू टू अपॉन we इसी पे कन्वर्ट हो रहा है, तो वी की वैल्यू ऐसे देखो आप सब निकाल सकते हैं, वी की वैल्यू आ गई mu two R upon mu two minus mu one, तो वी की वैल्यू आ गई हमारे पास, म्यू टू की वैल्यू है 1.34, आर की वैल्यू है हमारे पास 7.8 mm upon mu two minus mu one हो जाएगा हमारे पास 0.34, तो यहाँ से वी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 3.07 mm, या इसको हम बोल सकते हैं three point one sorry three point zero three point zero seven centimetre या 3.1 सेंटीमीटर। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा थर्ड। मैंने कैलकुलेट करके चेक कर लिया, आप चेक कर सकते हो ना। तो थर्ड जो है वो करेक्ट आंसर आ जाएगा यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 बोला the magnifying power of a telescope with tube length 60 centimetre is 5, what is the focal length of its eyepiece. कि ये हमारे पास क्या है, ऑब्जेक्टिव लेंस जिसकी फोकल लेंथ एफ नॉट, ये आईपीस लेंथ जिसकी फोकल लेंथ एफ ई, ये इनके बीच का सेपरेशन हमें दे रखा है 60 सेंटीमीटर, ठीक है। साथ में मैग्निफिकेशन बोला है 5। अब टेलीस्कोप के बारे में कुछ नहीं बोला जाए तो देखो जनरल कंडीशन अपन मानते हैं कि इमेज जो है वो इन्फिनिटी पे फॉर्म हुआ है। इमेज इन्फिनिटी पे फॉर्म हुआ है मतलब मैग्निफिकेशन की वैल्यू रही होगी F naught upon F E, और ये जो ट्यूब की जो लेंथ है वो होगी F naught plus F E. तो एक रिलेशन तो ये मिल गया कि F naught plus F E की वैल्यू वो 60 है। एक रिलेशन यहाँ से मिल गया कि एफ नॉट की वैल्यू जो है वो है फाइव एफ ई के इक्वल, और हमें एफ ई पूछा है तो ये आ गया five F E plus F E equal to sixty, तो six F E equal to sixty मतलब एफ ई की वैल्यू रही होगी यहाँ से ten centimetre. Clear. Next question देखते हैं जरा, देखें जरा लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास। बोला if we need magnification of 375 from a compound microscope of tube length 150 mm and an objective of focal length 5 mm, the focal length of the eyepiece lens should be close to। कि माइक्रोस्कोप में क्या है, ये हमारे पास ऑब्जेक्टिव लेंथ है एफ नॉट जिसकी वैल्यू दे रखी है 5 mm, ये आईपीस लेंस हो गया जिसकी फोकल लेंथ हमें कैलकुलेट करनी है। क्लियर। इनके बीच के ट्यूब की लेंथ हमें दे रखी है 150 mm और हमें मैग्निफिकेशन जो चाहिए वो चाहिए 375, ठीक है, ओके। अब देखना जरा कि भाई मेरे को मैग्निफिकेशन अगर मेरे को ज्यादा से ज्यादा करना है तो मैं क्या करूंगा कि बेसिकली इनका इफेक्टिव मैग्निफिकेशन जो होता है वो होता है हमारे पास M one into M two. ये सिंपल माइक्रोस्कोप, ये सिंपल लेंस। अब देखो इसमें ऑब्जेक्ट को ऐसे अरेंज किया जाता है कि ऑब्जेक्ट जो है एफ और टू एफ के बीच में रहे और इमेज उसकी यहां पर मिले रियल इन्वर्टेड। अब मैं इसका मैग्निफिकेशन मैक्सिमम चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा कि ऑब्जेक्ट को मैं एफ के पास ले जाना चाहूंगा ताकि इमेज इन्फिनिटी की तरफ शिफ्ट हो और लार्ज मिले। तो आइडियल कंडीशन की बात करूं क्योंकि यहाँ हमें केस नहीं दे रखा कि भाई क्या कहानी है, तो हमें मैक्सिमाइज करा के चेक करना पड़ेगा कि कहां हमें मैक्सिमम मिलेगा। तो देखो ऑब्जेक्ट जो है ना, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए वो फोकस के आसपास होना चाहिए ताकि इमेज जो है वो इन्फिनिटी पे मिले और लार्ज मिले। तो पहले केस में अगर बात करूं तो यहाँ मैग्निफिकेशन हो जाएगा v upon you, तो v जो है वो इन्फिनिटी पे होना चाहिए। अब इन्फिनिटी तो है नहीं कि भाई कहीं भी लेके चले गए, माइक्रोस्कोप है, माइक्रोस्कोप में इमेज फॉर्मेशन लास्ट मतलब ट्यूब की लेंथ के इक्वल करा दो। इन्फिनिटी का फॉर्मेशन का मतलब क्या है कि ट्यूब की जितनी लेंथ है उसमें सबसे लास्ट में इमेज फॉर्म करा दो। क्लियर। तो मैग्निफिकेशन हो गया इन्फिनिटी मतलब ट्यूब की लेंथ अपॉन you, you हो जाएगा एफ नॉट. ये तो आ गया पहले वाले का। अब सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए बात करूं, सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए मैग्निफिकेशन आता है हमारे पास, मिनिमम तो आता है हमारे पास डी अपॉन एफ ई और मैक्सिमम आता है one plus D by F E. Clear. तो हमें मैक्सिमाइज कराना तो ये वाला काम में ले लो, दोनों का मैक्सिमम मैक्सिमम काम में ले लो तो हम बोल सकते हैं एम इफेक्टिव आ जाएगा हमारे पास L upon F naught one plus D by F E.
इसको काम में लेके इजीली एफ ई आप कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, तो रखते वैल्यू 375, एल की वैल्यू दे रखी है 150 एम एम, एफ नॉट की वैल्यू 5 एम एम, 1 प्लस डी की वैल्यू 25 सेंटीमीटर होती है, एम एम हो जाएगी 250 अपॉन एफ ई। कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 21.7 एम एम, जिसको अप्रॉक्सली हम बोल सकते हैं 22 एम एम। तो ये हमारा डिस्कशन कंप्लीट हुआ। सभी बच्चे अच्छे से पढ़ते रहें, सभी को गुड लक, thank you.